नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म Unacademy Abhiyaan पर, जहां पर हम आने वाली प्रारंभिक परीक्षा के लिए इकाई नौ का अध्ययन कर रहे हैं। यूनिट नाइन में ये हमारा सेकंड लास्ट लेक्चर है। जो पिछली क्लास हुई थी वहां पर हमने ई गवर्नेंस वाले टॉपिक को डिस्कस किया था। उम्मीद करता हूं आपने वो वीडियो देखा होगा और ख़ास तौर पर अगर आपने पिछले साल वीडियो देखा है तो मेक श्योर कि आप चीज़ों को अपडेट कर लें, क्योंकि वहां पर कुछ नई एप्लीकेशंस के नाम हमने लिखे हैं तो उनको आप पढ़ लीजिएगा। तो आज की इस क्लास में हम रोबोटिक्स की चर्चा करेंगे, अर्थात रोबोट और रोबोट से संबंधित जो बातें हैं उनका अध्ययन हम इस कक्षा में करने वाले हैं। पर क्लास को शुरू करने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है दोस्तों। वो इंफॉर्मेशन ये है कि कल से अनअकैडमी के प्राइस हाइक होने वाले हैं, तो मेक श्योर कि अगर आप अनअकैडमी का Subscription ले रहे हैं तो आज ही अनअकैडमी का Subscription ले लें। आज अगर आप Subscription लेते हैं तो दो साल का प्राइस चौदह हजार आठ सौ उनचास रुपये है अनअकैडमी के Subscription का। वहीं आइकॉनिक का प्राइस एक साल का चौदह हजार नौ सौ इकतीस रुपये है। आइकॉनिक Subscription में ये फायदे हैं जो अलग से देखने के लिए मिलते हैं। हम उन्नीस जून के बाद इतिहास का कोर्स शुरू करेंगे दोबारा से अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर, और फिर दोस्तों हम पेपर थ्री का अध्ययन करेंगे। तो ये दोनों कोर्सेज हमें कवर करना है और ये सारे कोर्सेज ऑलरेडी हमने वहां पर कंप्लीट करवा दिए हैं। तो आप Subscription लीजिए, बहुत अच्छे तरीके से हम बायलिंगुअल हिंदी इंग्लिश में मुख्य परीक्षा की तैयारी करेंगे, आंसर राइटिंग करेंगे। जिसने अच्छे से हमने यहाँ चीज़ों को कंप्लीट किया है उससे भी बेहतर तरीके से हम वहाँ पर चीज़ों को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर, और चलिए आज की क्लास को अब हम शुरू करते हैं। तो आज हमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक की बात करनी है, रोबोटिक्स। पिछले साल भी हमने रोबोटिक्स पढ़ा था। अनफॉर्चुनेटली एक जो क्वेश्चन प्यूमा वाला क्वेश्चन आया था वो हम कवर नहीं कर पाए थे, तो इस बार और अपडेट करके नोट्स बनाए हैं और जो कुछ फैक्ट छूट गए थे उनको भी लाने की कोशिश की है। मैं अब भी ये नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट चीज़ें यहाँ से आएंगी, बट एटलीस्ट अगर पिछले बार जैसे सात या आठ क्वेश्चन आ गए तो that will be enough, इतने में भी हमारा काम चल जाएगा।
तो रोबोट को शुरू करने से पहले हम पहले रोबोटिक्स के आयामों को समझ लेते हैं कि कौन-कौन सी बातें हमें आज के लेक्चर में डिस्कस करनी है। सबसे पहले हम रोबोटिक्स के परिचय को डिस्कस करेंगे, हम इसके इंट्रोडक्शन को पढ़ेंगे। परिचय में हम जानेंगे कि रोबोट शब्द कहाँ से आया, रोबोटिक्स शब्द कहाँ से आया, रोबोट और रोबोटिक्स इन दोनों में क्या अंतर है। इसके बाद दोस्तों हम रोबोट के संक्षिप्त इतिहास को डिस्कस करेंगे, हिस्ट्री की बात करेंगे। 15-20 पॉइंट में हम समझेंगे कि रोबोट का विकास किस तरीके से हुआ है, एक-एक करके किस-किस स्टेप पर रोबोट आगे बढ़ा है। फिर हम आगे पढ़ेंगे दोस्तों रोबोट के घटक, कंपोनेंट्स ऑफ रोबोट की चर्चा करेंगे। रोबोट के घटक का मतलब होता है कि जैसे ये रोबोट आपको दिखाई दे रहा है, तो इस रोबोट में कितने प्रकार के इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया गया है। अब कुछ चीजें बड़ी कॉमन है, जैसे कि ये एक रोबोट है तो इसमें एक बैटरी होगी जिससे ये चल रहा है, ये उसकी पूरी बॉडी है, उसके हाथ पैर ये सारी चीजें हैं। फिर उसकी मेमोरी होगी। अब इनके रोबोट की आँख, कान और नाक क्या है? तो रोबोट की आँख, कान और नाक उसके सेंसर होते हैं, तो इसमें बहुत सारे सेंसर होंगे जिनकी वजह से ये काम कर पा रहा है। तो कंपोनेंट ऑफ रोबोट का मतलब है वो सभी हिस्से जिनसे रोबोट मिलकर के बनता है, तो वो चर्चा हम रोबोट के घटक में करेंगे। फिर हम रोबोटिक्स के नियम को डिस्कस करेंगे। बेसिकली जो आइजैक असिमोव हैं, जिन्होंने पहली बार रोबोटिक्स शब्द का इस्तेमाल किया था, वो बहुत सारी साइंस फिक्शन की किताबें लिखते थे। उनका एक कलेक्शन है आई रोबोट, और आई रोबोट के अंदर एक शॉर्ट स्टोरी है रन अराउंड। तो उस रन अराउंड वाली शॉर्ट स्टोरी में उन्होंने रोबोट के तीन नियम बताए थे, तो उन तीन नियमों की चर्चा भी हम करेंगे। इसके बाद दोस्तों हमें रोबोट के प्रकारों का अध्ययन करना है। लगभग 15 से 16 प्रकार के रोबोट होते हैं, जिसमें से लगभग 12 प्रकार के रोबोट की हमें चर्चा करना है। और यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा है दोस्तों, क्योंकि रोबोट कितने प्रकार के हैं, फिर उन रोबोट के नाम पूछ लिए जाते हैं, तो वो चर्चा हम रोबोट के प्रकारों में करेंगे। फिर हम बात करेंगे रोबोट के अनुप्रयोगों की, एप्लीकेशंस ऑफ रोबोट। तो लगभग हर एक जगह पर हम रोबोट का इस्तेमाल आज कर रहे हैं, हर एक क्षेत्र में, चाहे मिलिट्री का क्षेत्र हो, चाहे स्पेस का क्षेत्र हो। स्पेशली आप देखिए दोस्तों, तो हम हेल्थ सेक्टर और मिलिट्री सेक्टर में रोबोट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों हम प्रमुख रोबोटों की चर्चा करेंगे कि दुनिया में कौन-कौन से प्रमुख रोबोट हैं जिनका इस्तेमाल हो रहा है।
फिर हम भारत में रोबोटिक्स को समझेंगे और जब हम भारत में रोबोटिक्स की चर्चा करेंगे तो इसे भी दोस्तों हम तीन भागों में बांट करके पढ़ेंगे। पहले हम परिचय पढ़ेंगे, फिर हम देखेंगे वो कौन-कौन सी संस्थाएँ हैं जो भारत में रोबोटिक्स से जुड़ी हुई हैं, और फिर हम भारत के मुख्य रोबोट की चर्चा करेंगे कि भारत में अलग-अलग जो संस्थान हैं, खासतौर पर डीआरडीओ, और डीआरडीओ के अंदर एक संस्थान काम करता है केयर, उसके द्वारा कौन-कौन से रोबोट बनाए गए हैं। प्रश्न आ सकता है, इंपॉर्टेंट। और फिर दोस्तों हम बचे हुए कुछ अन्य तथ्यों की चर्चा करेंगे, कुछ करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। पूरी कोशिश हमारी यही होगी कि इसी क्लास में हम रोबोट वाले टॉपिक को ख़त्म कर लें, पर अगर नहीं हो पाता है तो जो इलेक्ट्रॉनिकी वाला टॉपिक होगा उसके बचे हुए हिस्से में हम इस टॉपिक को ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए तो अब हम टॉपिक को शुरू करते हैं दोस्तों, और सबसे पहले हम रोबोट के परिचय को समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले आप ये समझें कि आखिरकार रोबोट का अर्थ क्या होता है, रोबोट क्या है। तो रोबोट दोस्तों एक ऐसी कंप्यूटर और मैकेनिकल मशीन है जो मानव द्वारा किए जाने वाले कार्यों को स्वचालित तरीके से संपन्न करती है। बहुत सिंपल भाषा में समझिए, रोबोट बेसिकली एक ऐसी कंप्यूटर मशीन है दोस्तों जो ऑटोमेटिक तरीके से वो सारे टास्क परफॉर्म कर सकती है जो कि इंसानों के द्वारा किए जाते हैं। अब अभी हमारे पास जो कंप्यूटर हैं तो हमारे कंप्यूटर कोई भी फिजिकल टास्क नहीं करते। आपका कंप्यूटर या आपके मोबाइल से आप कहेंगे कि यार मोबाइल यार कंप्यूटर हमको एक गिलास पानी ला करके दे दो, तो वो ये काम नहीं करेगा। आप कहोगे यार यहाँ पर गंदगी आ गई है, हमारा कमरा गंदा हो गया है, इसको साफ कर दो, तो ये काम भी हमारा कर नहीं करेगा। तो रोबोट कंप्यूटर का एक अगला चरण है। रोबोट बेसिकली ऐसे कंप्यूटर मशीन होंगे जो मानव के द्वारा किए जाने वाले भौतिक कार्यों को स्वचालित ढंग से कर सकते हैं। Robot will be the computer, robot is a computer machine which can perform all physical task by human in a automatic manner. ठीक है, अब जैसे आपने एक रोबोट देखा होगा जिसका इस्तेमाल हम इंडस्ट्री में करते हैं, तो उस रोबोट के द्वारा नट बोल्ट कस लिए जाते हैं। आजकल एक रोबोट आ रहा है जिसके द्वारा आपके रूम में झाड़ू पोछा कर दिया जाएगा। और बहुत सारे रोबोट हैं। एक रोबोट आपने देखा होगा जिसका इस्तेमाल हम इंदौर में कर रहे हैं ट्रैफिक सिग्नल के लिए। फिर एक बड़ा ही मशहूर रोबोट है जिसका नाम सोफिया है, जो ह्यूमनॉइड है। एक हाफ ह्यूमनॉइड रोबोट हमने इसरो ने तैयार किया है, जिसे हम व्योम मित्र के नाम से जानते हैं। तो रोबोट की परिभाषा बड़ी आसान है, जो इंसान के टास्क हैं जब कंप्यूटर या मशीनें उसे करने लग जाएंगी तो उसे दोस्तों हम रोबोट का नाम देते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर रोबोट तो ये है, तो रोबोटिक्स क्या है? ठीक है, तो याद रखना दोस्तों, रोबोट का वैज्ञानिक अध्ययन ही रोबोटिक्स कहलाता है। The scientific study of robot is known as the robotics. समझ में आई बात? कंप्यूटर एक डिवाइस है, कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर से जुड़ी हुई सभी बातों का अध्ययन। तो जब हम रोबोट और रोबोट से जुड़ी हुई हर एक प्रणाली, जैसे कि उसके hardware, software, computer, artificial intelligence, इन सब बातों का अध्ययन करते हैं तो वो दोस्तों रोबोटिक्स कहलाता है। ठीक है, तो सर ये तो समझ में आ गया रोबोट क्या है, ये भी समझ में आ गया रोबोटिक्स क्या है, लेकिन ये शब्द कहाँ से आया इसको भी समझते हैं। दोस्तों ये जो शब्द है रोबोट, ये शब्द आया है बेसिकली स्लाव भाषा का एक शब्द है और ये शब्द है रोबोटा। ठीक है, और इस शब्द का अर्थ स्लाव भाषा जो चेक रिपब्लिक, चेक वाले इलाके में बोली जाती है, और रोबोटा शब्द का अर्थ होता है बंधुआ मजदूर या फिर मजदूर। तो चेक रिपब्लिक के एक लेखक थे और लेखक का नाम था कारेल, कारेल कापेक। ठीक है, कारेल कापेक नाम के एक लेखक थे। इन्होंने साहब एक नाटक लिखा और नाटक का नाम था आर यू आर, और इस नाटक में इन्होंने पहली बार रोबोट शब्द का इस्तेमाल किया। तो पूछा जाता है आपसे कि रोबोट शब्द का पहली बार इस्तेमाल किसने किया, तो चेक रिपब्लिक के एक लेखक थे कारेल कापेक, उनके द्वारा आर यू आर नाम के नाटक में पहली बार इस्तेमाल किया गया था रोबोट शब्द का। स्लाव भाषा के रोबोटा शब्द से रोबोट का जन्म हुआ है दोस्तों। उसी तरह ये जो शब्द है रोबोटिक्स, ये कहां से आया, समझने वाली बात है दोस्तों। ये जो शब्द है रोबोटिक्स, ये दिया गया था आइसैक असीमोव के द्वारा। आइसैक असीमोव बेसिकली एक साइंस फिक्शन राइटर थे जो साइंस के ऊपर किताबें लिखा करते थे, रोबोट के ऊपर किताबें लिखा करते थे। तो आइसैक असीमोव ने 1942 में एक शॉर्ट स्टोरी लिखी और उस शॉर्ट स्टोरी का नाम था रन अराउंड।
रन अराउंड। और रन अराउंड में दोस्तों उन्होंने पहली बार चर्चा की साइंस ऑफ रोबोट अर्थात रोबोटिक्स के बारे में। और इसी रन अराउंड में उन्होंने बताया कि जितने भी इंसानों के द्वारा रोबोट बनाए जाने चाहिए उन्हें तीन नियमों का पालन करना होगा और इसे कहा जाता है three laws of robotics. Robotics के तीन नियम जो आगे हम पढ़ रहे होंगे। तो यहां से कुछ प्रश्न बन सकते हैं दोस्तों। जैसे पहला प्रश्न आपसे यही पूछा जा सकता है कि रोबोट शब्द किसने दिया, तो मेक श्योर आपको याद रहे कि कारेल कापेक के द्वारा रोबोट शब्द दिया गया था। रोबोटिक्स शब्द किसने दिया, तो अमेरिका के लेखक आइसेक असीमोव ने अपनी किताब रन अराउंड में 1942 में ये वर्ड दिया था। ये शॉर्ट स्टोरी थी रन अराउंड, और रन अराउंड जैसी बहुत सारी कहानियों को फिर एक साथ मिलाकर के रखा गया और उस फिक्शन का नाम आई रोबोट है। और इसी आई रोबोट के ऊपर 2004 में एक बहुत खूबसूरत फिल्म आई थी और उस फिल्म का नाम भी आई रोबोट है, जिसमें विल स्मिथ ने काम किया था दोस्तों। फिर भारत में भी हमने रोबोट के ऊपर एक फिल्म देखी जिसका नाम रोबोट था, उसका दूसरा पार्ट भी आया रोबोट 2.0। तो ये रोबोटिक्स का परिचय है। अब एक बात तो आप समझ गए होंगे कि रोबोट का इस्तेमाल आज हम हर जगह कर रहे हैं। ऑलमोस्ट हर एक फील्ड में आपको रोबोट देखने के लिए मिलेंगे। कुछ अच्छी बातें भी हैं और कुछ कंसर्न भी हैं। अच्छी बातें ये हैं कि ऐसे बहुत सारे काम जहां ह्यूमन परफॉर्म नहीं कर पाते या ना चाहते हुए भी ह्यूमंस को करने पड़ते हैं, वो काम ह्यूमंस को नहीं करने पड़ेंगे। दूसरी जो एक बहुत बड़ा कंसर्न जुड़ा हुआ है रोबोट के साथ, वो है कि बहुत सारी जॉब भी इससे कम होंगी। ऑलरेडी हम इंडस्ट्रियल सेक्टर में ये देख चुके हैं, अमेजन के वेयरहाउस में अब रोबोट काम करते हैं सामान उठाने का, तो वहां से भी बहुत सारी जॉब्स कम होंगी। तो ये एक कंसर्न भी है कि लोगों की जॉब जाएंगी। पर लेट्स सी आगे क्या होता है, किस तरीके से चीजों को मैनेज किया जाएगा, कितना रोबोटिक्स से प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हमें डिस्कस करना है रोबोट के इतिहास को। अभी हमने रोबोट, रोबोटिक्स दो शब्दों को समझा। तो रोबोट की शुरुआत कहां से हुई, तो ये हम जानते हैं कि 1920 में, 1920 में एक चेक लेखक थे कारेल कापेक, इन्होंने अपने नाटक रोसम के यूनिवर्सल रोबोट में रोबोट शब्द का पहली बार इस्तेमाल किया। 1927, 1927 में वेस्टिंग हाउस इंजीनियर ने एक telephone operated industrial switching machine को डेवलप किया और इसे टेलीवॉक्स कहा जाता है। ये प्रोटोटाइप है रोबोट का, ये दिखाई देता है। अभी भी आप टेलीवॉक्स की फोटो जाकर के देखेंगे तो ये रोबोट की तरह दिखाई देने वाला एक यंत्र है जिसमें बहुत थोड़े से काम किए जा सकते थे। तो वेस्टिंग हाउस इंजीनियरिंग ने 1927 में टेलीवॉक्स नाम का एक डेमोन्स्ट्रेशन पेश किया। इसी तरह दोस्तों 1928 में जापान में भी एक रोबोट को बनाया गया और इसका नाम था गाकुटेनसोकू। ठीक है, ये बेसिकली अपने फेशियल एक्सप्रेशंस को चेंज कर सकता था, बट अगेन ये सारे अभी प्रोटोटाइप देखने के लिए मिल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि अभी रोबोट का इस्तेमाल आम लोग या फिर इंडस्ट्री के लोग करने लगे, ये थोड़े सालों के बाद देखने मिलेगा। बस ये दो डेवलपमेंट हैं जो पता होने चाहिए। फिर दोस्तों 1942, तो हम जानते हैं कि 1942 में आइसेक असीमोव ने एक नया शब्द दिया और उस शब्द का नाम है रोबोटिक्स। अर्थात जो भी हम रोबोटों का अध्ययन करते हैं वो पूरा अध्ययन रोबोटिक्स के तहत हम करते हैं। 1954 ये बहुत इंपॉर्टेंट साल है रोबोट के लिए। ऐसा इसलिए दोस्तों कि दो व्यक्ति, जिसमें से एक का नाम है जॉर्ज डिवोल और दूसरे व्यक्ति का नाम है दोस्तों जोसेफ एलेनबर्ग, इन दोनों ने मिलकर के दुनिया की पहली रोबोट कंपनी बनाई जिसे यूनिमेशन कहा जाता है। और यूनिमेशन कंपनी के द्वारा ही उन रोबोट्स को बनाया गया जिनका इस्तेमाल अब इंडस्ट्री में किया जा सकता था। इवन पहला रोबोट जो इंडस्ट्री में इस्तेमाल किया गया वह है जनरल मोटर्स की न्यू जर्सी फैक्ट्री में लगाया गया था और उस पहले रोबोट का नाम यूनिमेशन था। तो यसी, यही कारण है दोस्तों कि जॉर्ज डेवोल और जोसेफ एलेनबर्ग को फादर ऑफ रोबोटिक्स कहा जाता है। कई किताबों में ये लिखा हुआ है कि जॉर्ज डेवोल को ग्रैंडफादर ऑफ रोबोटिक्स कहा गया है, जबकि जोसेफ एलेनबर्ग को फादर ऑफ रोबोटिक्स कहा गया है। तो मेक श्योर कि आपको ये बातें याद रहें। 1954 इंपॉर्टेंट ईयर होगा। उन्नीस सौ चौवन में रोबोट का पहली कंपनी बनाई गई और इस कंपनी का नाम था यूनिमेशन। किसने मिलकर के बनाई थी? दो लोगों का नाम याद रखिएगा, एक नाम है जॉर्ज डिवोल और दूसरा नाम है जोसेफ एलेनबर्ग। इन दो लोगों ने मिलकर के बनाई थी। जॉर्ज डिवोल को कहा जाता है ग्रैंडफादर ऑफ रोबोटिक्स और जॉर्ज, अ, जोसेफ एलेनबर्ग को कहा जाता है फादर ऑफ रोबोटिक्स। ठीक है, इन लोगों ने मिलकर के दोस्तों बहुत सारे रोबोट डेवलप किए। जैसे पहला रोबोट इनके द्वारा जो बनाया गया उसका नाम यूनिमेशन था और इसका उपयोग जनरल मोटर्स की न्यू जर्सी फैक्ट्री में किया गया। फिर इन्हीं के द्वारा प्यूमा जैसा रोबोट भी बनाया गया, एक रोबोटिक आर्म है बेसिकली वो, उनका आविष्कार भी किया गया, जिनका यूज अलग-अलग कंपनियों में किया गया। तो यहां से प्रश्न बनेंगे, रोबोट की पहली कंपनी यूनिमेशन जॉर्ज डिवोल और जोसेफ एलेनबर्ग ने बनाई थी और यूनिमेशन पहला इंडस्ट्रियल रोबोट भी माना जाता है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद 1972, 1972 में जापान की वासेडा यूनिवर्सिटी ने वाबोट वन नाम के एक रोबोट को तैयार किया और इसे दुनिया का पहला एंड्रॉयड रोबोट माना जाता है, वाबोट वन। ठीक है, इसके बाद दोस्तों 1973 जर्मनी के द्वारा फ्यू मूल्स नाम का एक रोबोट बनाया गया जो 360 डिग्री घूमने में सक्षम था। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ये 1972 वाला पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। 1974 माइकल फ्रीमैन ने लीचिस नाम का एक रोबोट बनाया, बेसिकली जो एक टीचर था लीचिस। ठीक है, अब डर लग रहा है यहां से मुझे कि लीचिस नाम का एक रोबोट 74 में बना, ऐसा ना हो कि आ, आने वाले समय में हमारी जगह रोबोट ही आपको पढ़ा रहे हो दोस्तों। आगे बढ़े, 1978, 1978 यूनिमेशन कंपनी के द्वारा प्यूमा का आविष्कार किया गया। प्यूमा का full form programmable universal machine for assembly, इसका निर्माण किया गया। यह प्रश्न पूछा गया था, अनफॉर्चुनेटली हमने पिछले साल ये कवर नहीं किया था। 2008 एक रोबोट बनाया गया जिसका नाम था फेमी सेपियन। फेमी सेपियन बेसिकली स्त्री की शकल से मिलता जुलता एक रोबोट था। अगेन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। 2016 ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट ईयर है क्योंकि इस साल दुनिया के पहले लार्ज स्केल ह्यूमनॉइड रोबोट को बनाया गया और इसका नाम था दोस्तों सोफिया। सोफिया को बनाया था हांगकांग की कंपनी हैंसन लिमिटेड के द्वारा और इसके फाउंडर हैं डेविड हैंसन। ये एआई आधारित ह्यूमनॉइड रोबोट है। इससे पहले भी मानव जैसे रोबोट बनाए गए थे, लेकिन इसमें एआई का इस्तेमाल भी किया गया। ये रियल टाइम आंसर्स दे सकता है बहुत सारे प्रश्नों के। और दोस्तों आगे जाकर के सऊदी अरब ने सोफिया को अपने यहाँ की नागरिकता भी दी, तो वो दुनिया का पहला रोबोट है जिसे किसी देश ने अपनी सिटीजनशिप दी है। वह भारत में इंदौर में भी कॉन्फ्रेंस में आई थी सोफिया, और बहुत चर्चा में रही सोफिया, अलग-अलग सेलिब्रिटीज से बात की एंड एवरीथिंग। तो 2016 में सोफिया को इंट्रोड्यूस किया था डेविड हैंसन ने, जो हांगकांग के एक कंपनी के संस्थापक हैं। 2020 में रोबोट में एक बहुत बड़ा परिवर्तन किया गया जब आविष्कार किया गया जेनोबोट का। ये जेनबोट क्या है? तो बेसिकली दोस्तों ये ऐसा रोबोट है जिसमें हमने लिविंग सेल्स का इस्तेमाल किया। आप सोचिए, अभी तक मशीनों में हम सिर्फ हार्डवेयर का इस्तेमाल कर रहे थे, जेनबोट दुनिया का पहला ऐसा रोबोट है जिसमें हमने लिविंग सेल का इस्तेमाल किया। और इसके लिए हमने अफ्रीका में जो सहारा मरुस्थल है वहां पर एक मेंढक पाया जाता है जेनोपस लेविस, इसकी हमने स्टेम सेल का इस्तेमाल किया। 2020 में इसे बनाया गया, अब इसको लगातार अपडेट किया जा रहा है। हाल ही में अपडेट है कि अब ये अपने आप को एक्सपेंड भी कर सकता है। तो ऐसे रोबोट भी बनाने की कोशिश की जा रही है जिनको जेनेटिक रोबोट कहा जाएगा। फिलहाल इसका नाम याद रखिएगा जेनोबोट, जिसमें अफ्रीका के एक मेंढक जिसका नाम है जेनोपस लेविस, इसकी कोशिकाओं का इस्तेमाल किया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये है दोस्तों रोबोट का इतिहास। सर क्या-क्या याद रखना है वो बताएं। ठीक है, तो इसमें क्या याद रखिएगा, तो पहला पॉइंट आपको पता ही है 1920, ठीक है, 1920 आप याद रखिएगा। क्यों, इसमें क्या हुआ था, तो चेक रिपब्लिक के राइटर कारेल कापेक के द्वारा पहली बार रोबोट शब्द को इंट्रोड्यूस किया गया। फिर आप याद रखिएगा 1942, जानते हैं आप क्या हुआ था, आइसेक असीमोव ने अपनी एक शॉर्ट स्टोरी रन अराउंड में रोबोटिक्स शब्द का इस्तेमाल किया था और इसी किताब में उन्होंने रोबोट के तीन नियम भी बताए थे। इसके बाद 1954 बड़ा ही इंपॉर्टेंट साल है, जब जॉर्ज डीवोल और जोसेफ एलेनबर्ग के द्वारा दुनिया की पहली रोबोटिक कंपनी यूनिमेशन बनाई गई और यूनिमेशन दुनिया का पहला इंडस्ट्रियल रोबोट भी है। और इसी कंपनी ने बाद में दोस्तों प्यूमा नाम के एक रोबोट को बनाया था जो एक रोबोटिकल आर्म है बेसिकली। फिर आगे हम बढ़े 1972 याद रखिएगा, वाबोट वन का वाबोट का फुल फॉर्म देख लेना एक बार। वाबोट वन बनाया गया जो इसे दुनिया का पहला एंड्रॉयड रोबोट माना जाता है और इसे जापान की ओसाका यूनिवर्सिटी के द्वारा तैयार किया गया था। फिर आगे बढ़ें तो 2008 में फेमिनिस्ट नाम का एक रोबोट बनाया गया जो स्त्री की तरह दिखता था बिल्कुल। लेटेस्ट डेवलपमेंट हुआ 2016 में जब डेविड हैंसन के द्वारा दोस्तों सोफिया नाम के रोबोट को बनाया गया और यह दोस्तों दुनिया का पहला एआई ह्यूमेनॉइड रोबोट है। और 2020 में रोबोट एक अलग ही चरण पर पहुंच गया जब जेनोबोट को बनाया गया, जो कि दुनिया का पहला लिविंग रोबोट माना जाता है, जिसमें अफ्रीका के एक मरुस्थल, एक मरुस्थल में, अफ्रीका के सहारा मरुस्थल में पाई जाने वाली मेंढक की एक प्रजाति जेनोपस के स्टेम सेल का इस्तेमाल किया गया है। तो ये रोबोट का एक संक्षिप्त इतिहास है, यहां से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। मेक श्योर कि ये सारी बातें आपको याद रहें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम चर्चा करेंगे रोबोट के घटक की। अच्छा, ये कुछ चीजें हैं, ये जरा मैं आपको बता दूं, ये अलग-अलग पीपीटी मिली थी। जैसे कुछ नाम यहाँ पे याद रखिएगा, जैसे वाल्डो, माफ करें एक मिनट, ये कुछ नाम बस आप याद रखिएगा। जैसे एक नाम है यहाँ पर वाल्डो, तो ये ह्यूमन कंट्रोल रोबोट आर्म है दोस्तों। ठीक है, जो रोबोट के हाथ वगैरह होते हैं उन्हें मैनिपुलेटर्स, मैनिपुलेशन न्यूक्लियर मटेरियल से बना हुआ है, रोबोटिक आर्म वाल्डो। फिर एक है फ्रीबी। फ्रीबी दोस्तों एक ड्रोन है, ठीक है, still the most widely used military target drone. तो फ्रीबी एक ड्रोन है, याद रखिएगा। लाइटनिंग बग, ये भी दोस्तों एक इमेज सेंसर और सर्विलेंस ड्रोन है जो कि वियतनाम वॉर में इस्तेमाल किया गया था। यूनिमेट, ये पहला इंडस्ट्रियल रोबोट है। शेकी, ये पहला एआई रोबोट है जो कि ऑब्जेक्ट को सेंस कर सकता है। आगे बढ़ें, यहां पर एक नाम है दोस्तों स्कारा, ये पहला रोबोटिक आर्म है कमर्शियल असेंबली के लिए। ठीक है, फास्ट, माफ कीजिए फास्ट, बहुत तेज गति से काम करता है स्कारा। फिर है प्रीडेटर, ये आपने बहुत देखा होगा प्रीडेटर। ये दोस्तों एक रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट है जिसमें वीडियो फीड और इसका इस्तेमाल इराक वॉर में किया गया था। अब ये जो प्रीडेटर है इनके द्वारा हमले भी किए जा सकते हैं, एयर स्ट्राइक भी की जा सकती है। एक ड्रोन है क्वाड कॉप्टर्स, ये आपने बहुत ज्यादा देखे होंगे। ये वही ड्रोन है जो लगातार हम देखते हैं, जिसका उपयोग फोटोग्राफी वगैरह में किया जाता है, उन्हें क्वाड कॉप्टर्स कहा जाता है दोस्तों। मार्स रोवर, तो सोजोर्नर पहला मार्स रोवर था जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे में मार्स पर पहुंचा। रूमबा, ये बहुत चर्चा में है। रूमबा बेसिकली एक झाड़ू लगा सकता है, ये स्वीपिंग का काम कर सकता है और ये एक वैक्यूम क्लीनर है जो बहुत छोटे, बहुत छोटा सा डिवाइस होती है। पिछले साल भी हमने चर्चा की थी, तो ये एक वैक्यूम क्लीनर है दोस्तों। फिर है अमेजॉन रोबोटिक्स, ये अमेजॉन कंपनी के द्वारा बनाए गए हैं उनके वेयर हाउस में काम करने के लिए। तो एक बार ये नाम फिर से जरा देख लें, मैं आपको पढ़ के बता देता हूं, ध्यान दीजिएगा।
एक यहाँ पर है वाल्डो जो कि एक रोबोटिक आर्म है। फ्रीबी और लाइटनिंग बग ये दोनों ही ड्रोन के प्रकार हैं। फ्रीबी का इस्तेमाल होता है किसी भी हमला करने के लिए और लाइटनिंग बग का इस्तेमाल वियतनाम वॉर के समय हुआ था दोस्तों। शेकी एक एआई रोबोट है और यूनिमेट जो है वो दुनिया का पहला इंडस्ट्रियल रोबोट माना जाता है। इसके बाद हमने स्कारा की बात की। ये एक ऐसा रोबोटिक आर्म है जो बहुत तेज गति से काम करता है। प्रीडेटर एक ड्रोन है, ठीक है, जिसका इस्तेमाल इराक वॉर में किया गया था और क्वाड कॉप्टर ये भी एक ड्रोन है जिसका इस्तेमाल फोटोग्राफी वगैरह में किया जाता है। रूमबा एक वैक्यूम क्लीनर है दोस्तों। मार्स रोवर, तो रोवर का मतलब होता है ऐसा कोई भी डिवाइस जो बाहर स्पेस में जा सकता है दूसरे ग्रहों पर और रिसर्च करता है। तो पहला ऐसा रोवर था सोजोर्नर जो कि सितंबर उन्नीस में मंगल पर भेजा गया था। ठीक है, तो ये कुछ नाम याद रखना, यहाँ से प्रश्न आने की संभावना बहुत ज्यादा है। इन रोबोट से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि कौन से रोबोट का इस्तेमाल कहाँ किया गया था। अब हम चर्चा करेंगे रोबोट के घटक की, कंपोनेंट ऑफ रोबोट की। तो जैसे शुरुआत में हमने दोस्तों आपको बताया था कि रोबोट के कंपोनेंट का मतलब है कि ये जो रोबोट है इसमें कौन-कौन से भाग हैं और किन-किन चीजों से मिलकर के ये बना हुआ है। तो एक रोबोट में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे पार्ट होते हैं, लेकिन कुछ पार्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए। जैसे कि एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो रोबोट में होगा वो उसकी बैटरी होगी, क्योंकि अगर बैटरी नहीं है, बैटरी उसकी पावर है, बैटरी नहीं तो रोबोट किसी काम का नहीं, उसकी पावर सोर्स होना चाहिए। फिर रोबोट के आंख, नाक, कान क्या है, तो वो उसके सेंसर होते हैं। सेंसर के द्वारा ही रोबोट सारी चीजों को फील करता है और उस हिसाब से वो डिसीजन लेता है दोस्तों। फिर उसके आर्म होते हैं, ज्वाइंट हैं बहुत सारे, जैसे हमारे अंदर ज्वाइंट होते हैं ऐसे रोबोट में भी बहुत सारे ज्वाइंट होते हैं। तो बहुत सारे इसके कंपोनेंट हैं जिन्हें हम 10 भागों में बांट करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे पावर सोर्स, वो चीज जो रोबोट को पावर देती है और इसमें बैटरी होती है दोस्तों। फिर हम एक्यूटेशन या एक्यूटर भी कहा जाता है, प्रवर्तन, sensor, another most important part of robotics, manipulation, प्रचालक, उसके हाथ वगैरह, गतिशीलता, लोकोमोशन, ठीक है, लोकोमोशन, कंट्रोलर, नियंत्रक, environmental interaction and navigation, human robot interaction, पर्यावरण ये ऊपर गलत हो गया, ये बेसिकली मानव रोबोट संपर्क है, रोबोटिक प्रोग्रामिंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आखिरी में हम कुछ अन्य बातों की चर्चा करेंगे। यहाँ पर भी यही बातें लिखी हुई हैं, पावर सप्लाई है, मोटर है, मसल वायर है, सेंसर है, पीजो मोटर है और एयर मसल्स है, एक्यूटर्स हैं। तो ये सारी चीजें मिलकर के रोबोट बनाती हैं। देखो इस पीपीटी को ध्यान से देखना, क्योंकि कई बार आपसे सीधा प्रश्न ये भी पूछ लिया जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन रोबोट का घटक नहीं है, which of the following is not the component of robot. तो इन चीजों को ध्यान से याद रखना। और भी चीजें होती हैं, वाईफाई भी आने लगा, अब तो बहुत सारी चीजें हो गई, ऑपरेटिंग सिस्टम। इसके अलावा हमने इसमें ये इंक्लूड नहीं किया, मेमोरी भी होती है, क्योंकि बिना मेमोरी के रोबोट कैसे काम करेगा, तो वो सारे पार्ट तो होंगे ही होंगे जो हम कंप्यूटर में इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चर्चा करते हैं पावर सोर्स के बारे में। तो पावर सोर्स का मतलब आपको समझ में आ रहा है? पावर सोर्स का सिंपल मतलब समझिए, वो चीज जिससे रोबोट रन करेगा। तो रोबोट में पावर के लिए हम हमेशा इस्तेमाल करते हैं दोस्तों बैटरीज का। अब बैटरीज बहुत सारे प्रकार की होती है, जैसे एक पुरानी बैटरी लेड एसिड बैटरी, जिनका इस्तेमाल हम शुरू से करते हुए आए हैं, अभी भी इन्वर्टर में हम लेड बैटरीज का ही इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अभी जो सबसे ज्यादा हम यूज कर रहे हैं वो है lithium ion battery. Mobile phone में इस्तेमाल होती है, जो ईवी व्हीकल्स हम ले रहे हैं वहां पर भी लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जा रहा है, और अभी जो रोबोट्स बनाए जा रहे हैं उनमें भी लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल ही किया जा रहा है। फिर और भी प्रकार हैं, निकल केडीएम वाली बैटरी होती है, निकल मेटल बैटरी होती है, ये सारे इंपॉर्टेंट नहीं है। बस इतना याद रखिएगा कि रोबोट में पावर सोर्स के रूप में हम बैटरीज का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। और बैटरी के बहुत सारे प्रकार होते हैं, सोलर पावर है, हाइड्रोलिक है, ठीक है, वाईवीए अर्थात न्यूमेटिक बैटरीज है, फ्लाई व्हील एनर्जी सोर्स है, organic garbage batteries, nuclear batteries, ये अलग-अलग हम सोर्सेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। पावर सोर्स के बाद अगला है दोस्तों एक्यूटेशन, एक्यूटर या प्रवर्तन। समझ में आ रहा होगा इमेज से। Actuators are the muscles of robot, muscles of robot, the part which convert stored energy into the movement. ये रोबोट की मांसपेशियां होती हैं जिसमें इलेक्ट्रिक मोटर, लीनियर प्रवर्तक, इन सब का इस्तेमाल किया जाता है। सिर्फ इतना याद रखना कि रोबोट की जो मांसपेशियां होती हैं, जो मसल्स होती हैं, उन्हें एक्यूटर्स कहा जाता है या प्रवर्तक कहा जाता, प्रवर्तन कहा जाता है। ये शब्द याद रखिएगा, यहीं से प्रश्न बनेगा।
इसके बाद दोस्तों अगला है सेंसर। तो सेंसर का मतलब हम सभी जानते हैं, सेंसर का मतलब चीजों को सेंस करना। अब ये शब्द हमारे से है, जैसे हमारे भी कुछ पांच इंपॉर्टेंट सेंसर्स होते हैं, आंखें भी हमारे सेंसर का काम कर रही हैं, हाथ, ठीक है, फिर हमारी नाक, ये सब सेंसर का काम करते हैं। तो रोबोट में ये सेंस कहाँ से डेवलप किया जाए? तो ऐसे हार्डवेयर जो कि रोबोट को सेंस कराने में या चीजों का पता लगाने में मदद करते हैं, उन्हें सेंसर्स कहा जाता है। तो उनकी परिभाषा भी कुछ ऐसी ही है कि sensors allow robot to receive information about a certain measurement of the environment. मतलब एक निश्चित इलाके के बारे में, जैसे अगर रोबोट यहाँ खड़ा हुआ है तो जनरली एक इंसान भी इतनी चीजों को देख सकता है, तो रोबोट भी कम से कम इस इलाके में जितनी भी बातें हैं उन सबको समझने के लिए जिस हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का हम इस्तेमाल करते हैं उसे दोस्तों हम सेंसर का नाम देते हैं। ठीक है, अब ये जो सेंसर है ये कई प्रकार के होते हैं। जैसे एक सेंसर होता है टिल्ट सेंसर, जिसे इंक्लिनोमीटर्स भी कहा जाता है। टिल्ट सेंसर क्या करता है दोस्तों, ये स्लोप, एंगल, इन सब चीजों को मेजर करता है। फिर दूसरा आता है proximity sensor, detect an object without touching it, और ये इस्तेमाल करता है इंफ्रारेड और अल्ट्रासोनिक सेंसर का। फिर है फोर्स सेंसर, ठीक है, ये क्या करता है, इनपुट मैकेनिकल लोड को इलेक्ट्रिकल आउटपुट सिग्नल में कन्वर्ट करता है। और फिर एक विजन सेंसर होता है जो कि देखने में चीजों की मदद करता है। तो ये अलग-अलग प्रकार हैं। टिल्ट सेंसर का इस्तेमाल चीजों को घुमाने के लिए, एंगल के लिए टिल्ट सेंसर का इस्तेमाल होगा, देखने के लिए विजन वाले सेंसर का इस्तेमाल होगा। फिर दोस्तों प्रॉक्सिमिटी सेंटर, यहाँ पर भी वो देखने के लिए, चीजों को महसूस करने के लिए भी प्रॉक्सिमिटी सेंटर का, सेंसर्स का इस्तेमाल करेगा। इंफ्रारेड और अल्ट्रासोनिक जैसी तकनीकों का, इंफ्रारेड देखने में मदद करती है और अल्ट्रासोनिक के द्वारा वो सुन के चीजों को समझने की कोशिश करेगा। ठीक है, तो ये दोस्तों रोबोटिक सेंसर के कुछ महत्व। चलिए दोस्तों अब रोबोट के अगले घटक, अगले कंपोनेंट को हम पढ़ेंगे जिसका नाम है मैनिपुलेटर। देखो यहाँ पर दो शब्द आएंगे, एक शब्द है मैनिपुलेटर और दूसरा शब्द है एंड इफेक्टर। इसको इस तरह से समझे दोस्तों कि जैसे ये एक रोबोट आपको दिखाई दे रहा है, तो रोबोट का ये वाला हिस्सा, ये पूरा हिस्सा जो है, ये रोबोट का आर्म कहलाता है, ठीक है, आर्म। और ये जो दूसरा हिस्सा आप देख रहे हैं दोस्तों, ये वाला हिस्सा, इसे रोबोट में एंड इफेक्टर कहा जाता है। अब इसको समझें कि रोबोट का ये जो आर्म है, इसी आर्म को मैन्युपुलेटर कहा जाता है दोस्तों। इसी आर्म को क्या कहते हैं? मैन्युपुलेटर। और जो रोबोट का ये जो पंजा है, इसे एंड इफेक्टर कहा जाता है। अब इसको हमारे खुद के एग्जाम्पल के द्वारा समझिए। जैसे माने दोस्तों ये हमारा हाथ है, तो हाथ में जो हमारी मांसपेशियां हैं अर्थात मसल्स हैं, तो मसल्स को हमने एक्विटेशन का नाम दिया था, अर्थात एक्वेटर हमने कहा था। मसल्स के बाद ये जो हमारा पूरा आर्म है, ये जो पूरा हाथ है, इस हाथ को मैन्युपुलेटर कहा जाएगा। और ये जो हमारा पंजा और उंगलियां हैं जिससे हम आखिरी कार्य को पूरा करते हैं, तो इस पंजे और उंगलियों को दोस्तों हम नाम देंगे एंड इफेक्टर। तो उसी तरह रोबोट के जो मसल हैं वो एक्विटेशन कहलाते हैं, रोबोट का जो हाथ है वो मैन्युपुलेटर कहलाता है, और रोबोट का जो पंजा है जिससे वो फाइनल काम को करता है उसे एंड इफेक्टर कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद अगला जो शब्द है, ये शब्द है लोकोमोशन। अब रोबोट में आपने एक शब्द सुना होगा कि दो प्रकार के रोबोट होते हैं, एक स्टैटिक रोबोट होते हैं और दूसरा मोबाइल रोबोट होते हैं। स्टैटिक का मतलब जो एक जगह पर स्थिर रहे और मोबाइल रोबोट जिन्हें हम एक जगह से दूसरी जगह पर ले जा सके। तो दोस्तों रोबोट में प्रयुक्त होने वाला ऐसा कोई भी हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर जो रोबोट को एक जगह से दूसरी जगह पर जाने में मदद करता है उसे लोकोमोशन कहा जाता है। अज्यूम कीजिए दोस्तों कि हमारे पास एक रोबोट है और इस रोबोट को हमें ए से बी जगह तक भेजना है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? तो इसके लिए या तो हम रोबोट में पैर लगा दें, ये पहला तरीका है, या फिर हम रोबोट में चके लगा दें, व्हील लगा दें। तीसरा तरीका क्या है, हम इसमें पंख लगा दें जैसा कि हम ड्रोन में करते हैं। चौथा तरीका क्या है, हम इसमें एक बॉल लगा दें जैसे कि हम मॉनिटर में लगाया करते थे। तो ये अलग-अलग तरीके हैं। तो वो सभी तरीके जिनके द्वारा रोबोट एक जगह से दूसरी जगह पर जाता है दोस्तों, उन सभी चीजों को हम क्या कहते हैं, लोकोमोशन कहते हैं। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। तो अब तक हम कितने टॉपिक पढ़ चुके हैं? पाँच टॉपिक हमने कवर कर लिए। पावर सोर्स अर्थात बैटरी रोबोट की, सेंसर रोबोट की आँख नाक कान, एक्वेशन रोबोट की मसल, अ, मसल्स, ठीक है, एंड इफेक्टर रोबोट के पंजे, मैनिपुलेटर रोबोट के माफ कीजिए, रोबोट का हाथ मैनिपुलेशन और रोबोट के जो पंजे हैं वो एंड इफेक्टर्स कहलाते हैं। और फिर हमने लोकोमोशन की बात की जिनके द्वारा रोबोट मूवमेंट करते हैं। अगला जो शब्द है दोस्तों, ये शब्द है कंट्रोलर। अब इसको शब्द के द्वारा ही समझिए, कंप्यूटर का वह हिस्सा या रोबोट का वह हिस्सा जो उसको नियंत्रित करता है, मतलब ये रोबोट का ब्रेन है दोस्तों। और रोबोट का ब्रेन हम कैसे बनाएंगे? तो जैसे हम कंप्यूटर का ब्रेन तैयार करते हैं, उसमें मेमोरी लगा करके, ट्रांजिस्टर्स लगा करके, चिप लगा करके, ठीक इसी तरह हम रोबोट के मस्तिष्क का आविष्कार करते हैं, बनाते हैं। और अभी रोबोट के माइंड को बनाने में हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कर रहे हैं। पिछले टॉपिक में हमने पढ़ा था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक ऐसा तरीका है जिसे हम मशीनों को मानव की तरह बनाना चाहते हैं। और उसमें भी हमने दो टॉपिक पढ़े थे कि आर्टिफिशियल के अंतर्गत एआई के तहत मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग आती है। तो अभी जो रोबोट है जिनमें हम एआई का इस्तेमाल कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं ऐसे रोबोट बनाएं जो डीप लर्निंग कर सकें। डीप लर्निंग का मतलब वो खुद से चीजें सीख सकें और अपने आप को बेहतर बना सकें। और हर बात के लिए हमें कमांड ना करना हो, कुछ एक सेंस भी उनके अंदर डेवलप हो जाए कि कुछ काम वो खुद ब खुद करने लगे। तो कंट्रोलर बेसिकली रोबोट का दिमाग होता है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद अगला शब्द, दो शब्द समझिएगा। एक शब्द है इन्वायरमेंटल इंटरेक्शन और दूसरा शब्द है ह्यूमन इंटरेक्शन। दोनों शब्द रोबोट में बड़े इंपॉर्टेंट हैं। हमने रोबोट्स बना लिए, अब हमें रोबोट्स को अगले स्टेप पर ले जाना है, अब हमें उन्हें इंसानों जैसा बनाना है। तो एक रोबोट में दो क्वालिटी होनी चाहिए। पहले तो वो परिस्थितियों को समझ सके, एनवायरनमेंट को समझ सके। एग्जाम्पल इसका है ड्राइवरलेस कार। ड्राइवरलेस कार तभी सक्सेसफुल हो सकती है जब एक कार अपने आसपास की सभी चीजों की बेहतर समझ रखती हो, उसे पता हो कि ये किस प्रकार का इलाका है, कैसी रोड है, कहाँ पर सिग्नल है, कोई इंसान तुरंत सामने तो नहीं आ रहा है, उसी हिसाब से वो अपनी चीजों को कंट्रोल करेगी। तो उसे हम रोबोट का एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्शन कहते हैं। दूसरा, इसका इस्तेमाल हम स्पेस में बहुत करते हैं, क्योंकि स्पेस में जो हम रोवर्स भेज रहे हैं वो भी वहां पर काम करने चाहिए दोस्तों, ठीक है। फिर दूसरा, अब एक नई कोशिश है जो कि चिट्टी जैसा रोबोट बनाने की है। चिट्टी एक ऐसा रोबोट है जो सारे काम करता है, लेकिन उसमें विशेषता यह है कि वो बिल्कुल इंसानों की तरह है, वो सोशली बहुत ज्यादा अवेयर है। तो उसको कहा जाता है ह्यूमन रोबोट इंटरैक्शन, कि ह्यूमन और रोबोट के बीच में इंटरैक्शन होने लगे, इमोशंस आ जाएं, फेशियल एक्सप्रेशंस आने लगे, ये सारी चीजें रोबोट में लाने की कोशिश की जा रही है। ब्लैक मिरर नाम की एक सीरीज बनाई गई थी, एज सच कुछ चीजें उसमें देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट शब्द है। इसके बाद अगला शब्द है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो इसको मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है, पिछली क्लास में हमने बहुत डिटेल से एआई के बारे में बात की थी। रोबोटों को मानव की तरह बनाना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहलाएगा। इसके बाद रोबोटिक प्रोग्रामिंग, तो जो भी हम रोबोट के लिए सॉफ्टवेयर तैयार करते हैं, प्रोग्राम बनाते हैं, वो सारी चीजें रोबोटिक प्रोग्रामिंग का ही हिस्सा कहलाती है। कुछ और शब्द भी हैं दोस्तों, जैसे एक शब्द है डीओएफ। डीओएफ का मतलब है degree of freedom. Degree of freedom का मतलब होता है कि एक रोबोट कितने प्रकार की मूवमेंट को कर सकता है। कुछ रोबोट पता पड़ा सिर्फ आर्म को इतना ही कर पा रहे हैं, कुछ इतना भी कर लेते हैं आर्म को, तो कितने प्रकार की वो मूवमेंट कर सकता है, इसे डिग्री ऑफ फ्रीडम कहा जाता है। एक शब्द और है जो इंपॉर्टेंट है, वो एंड इफेक्टर हम डिस्कस किया, लिंक। लिंक एक ऐसा शब्द है दोस्तों कि रोबोट में जो अलग-अलग हिस्से हैं उनको जोड़ने के लिए हम जिसका प्रयोग करते हैं उसे दोस्तों हम लिंक कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? लिंक का नाम देते हैं। तो ये शब्द भी आपको याद रखना है। याद रखिए ये बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जो हमने अभी पढ़ा, ठीक है। यहां से प्रश्न यही बनेंगे कि रोबोटिक्स के कंपोनेंट क्या है, पूछ सकता है कि रोबोट के आर्म को क्या कहा जाता है। इन चीजों पर ध्यान दीजिएगा। एक सेकंड दीजिए, कुछ टेक्निकल इशू आ रहा है, मैं इसको चेक करता हूं, फिर हम रोबोटिक्स के नियम को पढ़ते हैं। चलिए दोस्तों, तो अब एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक हमें पढ़ना है, रोबोट के नियम या लॉज ऑफ द रोबोटिक्स। अभी हमने आपको बताया था कि आइजैक एसिमोव, जो कि अमेरिका के एक साइंस फिक्शन राइटर हैं, इन्होंने एक शॉर्ट स्टोरी लिखी थी और उस कहानी का नाम था रन अराउंड। ये जो कहानी है दोस्तों, इसे बाद में आई रोबोट के अंतर्गत रख दिया गया। तो आइजैक एसिमोव ने रन अराउंड में पहली बार रोबोटिक्स शब्द का इस्तेमाल किया और इसी स्टोरी में उन्होंने बताया कि एक रोबोट को तीन नियमों का पालन करना चाहिए, जिन्हें three laws of the robotics कहा जाता है। ये तीन नियम कौन-कौन से हैं? पहला नियम यह है दोस्तों कि रोबोट कभी भी इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, कभी भी वो ह्यूमन को हार्म नहीं करेगा। अगर रोबोट ऐसा करेगा तो उसे खत्म हो जाना चाहिए या उसे खत्म कर देना चाहिए।
दूसरा नियम ये है कि एक रोबोट हमेशा इंसानों के आदेशों का पालन करेगा, क्योंकि उनके द्वारा उन्हें बनाया गया है और वही इन्हें कंट्रोल करेंगे। और तीसरा नियम ये कहता है कि अगर रोबोट ये दोनों बातें ना माने तो ऐसे रोबोट को नष्ट कर दिया जाना चाहिए। ये रोबोट के तीन बेसिक नियम हैं जो आज भी रोबोट बनाने वाली हर एक संस्था पर लागू होते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल्स हैं दोस्तों, क्योंकि अगर रोबोट ऐसा नहीं करेंगे, देखो रोबोट के जब तक काम के हैं जब तक वो इंसानों के आदेश माने और इंसानों को हार्म ना पहुंचाए। अगर रोबोट ने हार्म पहुंचाना शुरू कर दिया तो फिर वो ह्यूमन सिविलाइजेशन के लिए एक खतरा बन जाएंगे दोस्तों। तो ये नियम आइजैक एसिमोव ने 1942 में रन अराउंड नाम की एक शॉर्ट स्टोरी में दिए थे। इन्हीं को three laws of the robotics कहा जाता है। ठीक है, इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचाना है, इंसानों के आदेशों का पालन नहीं कर, आ, पालन करना है, और अगर ये दोनों काम नहीं किया जाए तो ऐसे रोबोट को दोस्तों नष्ट कर दिया जाना चाहिए। अब आइजैक एसिमोव के बारे में कुछ बातें याद रखिएगा कि रन अराउंड के अलावा इनकी ये दूसरी किताबें हैं, जैसे फाउंडेशन, आई रोबोट बहुत फेमस कलेक्शन है अलग-अलग स्टोरी का, the last question, the fun they had, profession, ठीक है, इसके अलावा, अ, फाउंडेशन एंड एम्पायर, फिर the end of eternity, the naked sun, the caves of the steel, ये सारी इनकी अलग-अलग किताबें हैं। The complete story Isaac Asimov की अलग-अलग किताबों के नाम हैं। Maybe they can ask, इसीलिए ये चीजें आपको याद रहना चाहिए। आइए दोस्तों अब हम अगले टॉपिक पर चलते हैं और अगले टॉपिक का नाम है रोबोट के प्रकार। चलिए दोस्तों, तो हमें हमारे अब पांचवें टॉपिक को डिस्कस करना है, जहां हमें रोबोट के अलग-अलग प्रकारों को डिस्कस करना है। रोबोट को अगेन वही है कि बहुत सारे प्रकार के रोबोट होते हैं, पर हमें जो प्रकार पढ़ना है वो 10 से 12 मुख्य रोबोटों का अध्ययन हम करेंगे। अब रोबोटों को हम तीन अलग-अलग आधारों पर बांट सकते हैं। पहला तरीका है तकनीक के आधार पर कि किस प्रकार की टेक्नोलॉजी का रोबोट में इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके आधार पर 11 प्रकार के रोबोट होते हैं दोस्तों। Humanoid robot, nano robot, computer robot, automation, autonomous, tele Tele operated, pre programmed, augmentation, mobile spherical robot, swarm robot और माइक्रो रोबोट। ये सभी तकनीक के आधार पर बनाए गए रोबोट हैं और हर एक प्रकार के रोबोट में एक अलग तरह की प्रोग्रामिंग का उपयोग किया जाता है। इसके बाद दोस्तों अनुप्रयोग के आधार पर रोबोट छह प्रकार के होते हैं और इसे हम पढ़ेंगे अभी जब हम रोबोट के अनुप्रयोग पढ़ेंगे, एप्लीकेशंस ऑफ रोबोट पढ़ेंगे तो वहां देखेंगे। इसमें शामिल है औद्योगिक रोबोट, घरेलू उपयोग वाले रोबोट, चिकित्सा, सैन्य, सेवा और अंतरिक्ष, industrial, domestic, medical, defence, service और स्पेस रोबोट। जैसे अभी हमने रूम्बा नाम के एक वैक्यूम क्लीनर को देखा था, तो उसका इस्तेमाल घर के लिए किया जाता है। एक ग्रिड करके अहमदाबाद की एक कंपनी ने रोबोट बनाया है, उसका काम भी घर की सफाई करना है दोस्तों। इसके बाद आते हैं गतिशीलता के आधार पर लोकोमोशन। तो लोकोमोशन का मतलब हम जानते हैं कोई भी चीज जो मूव हो सकती है उसे हम लोकोमोशन का नाम देते हैं। तो गतिशीलता के आधार पर भी पांच प्रकार के रोबोट हैं। स्टेशनरी रोबोट जो एक जगह पर स्थिर रहते हैं और इनमें मूवमेंट नहीं होती। जैसे इंदौर में जो रोबोट चौराहा है जहां पर रोबोट का इस्तेमाल किया जा रहा है ट्रैफिक सिग्नल की लाइट के लिए, वो एक स्टेशनरी रोबोट है, वो एक जगह पर स्थिर रहता है। ठीक है, दूसरे बार होते हैं पहिए वाले रोबोट। ये व्हील का उपयोग करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए। जैसे डीआरडीओ का एक प्रोजेक्ट है जिसके तहत उसने आ, मुंत्रा मुंत्रा करके एक प्रोजेक्ट है जिसमें बहुत सारे टैंक बनाए हैं, वो व्हील रोबोट है दोस्तों। फिर पैर वाले रोबोट है, फिर तैरने वाले रोबोट है और उड़ने वाले रोबोट। तो उड़ने वाले रोबोट में अनमैन्ड एरियल व्हीकल आता है जिसे हम ड्रोन के नाम से जानते हैं, U A V, unmanned aerial vehicle, जिसे हम ड्रोन कहते हैं दोस्तों। तो ये सारी चीजें किसमें आती हैं, रोबोट के अलग-अलग प्रकारों में आती हैं। अब हम कुछ दस प्रकारों का अध्ययन करेंगे थोड़ा डिटेल में और उनसे जुड़े हुए कुछ फैक्ट को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ हम प्रश्नों को बनाते हुए भी आगे चलेंगे। जैसे पहला उदाहरण है दोस्तों ह्यूमनॉइड रोबोट का। तो यहाँ पर नाम से ही आपको समझ में आना चाहिए, एक ऐसा रोबोट, एक ऐसा रोबोट जो कि इंसान की तरह होता है उसे ह्यूमनॉइड रोबोट कहा जाता है। अब इंसान की तरह में दो तीन बातें, एक तो वो इंसान की तरह दिख दिखना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात, उसमें इंसान के तरह सबसे इंपॉर्टेंट है दिमाग होना चाहिए। अब देखो अभी इतना एडवांस रोबोट तो हमने नहीं बनाया है, जैसे कि चिट्टी था, Chitti was legend of a robot आप कह सकते हो कि वो हर एक काम कर सकता था। तो ये एक कंसेप्ट है दोस्तों, मैट्रिक्स आप देखते हैं, फिर आई रोबोट एक मूवी आई थी, पर ये इस तरह के रोबोट हैं दोस्तों जो इंसान की तरह अभी दिख रहे हैं, कुछ कुछ काम कर रहे हैं, वो इंसान की तरह बातें करना सीख रहे हैं, इंसान की भावनाओं को समझना सीख रहे हैं। और जिस दिन हम चिट्टी जैसे रोबोट बना लेंगे तो वो रोबोट का पीक होगा दोस्तों। और फिर एक शब्द हमने पढ़ा था, याद होगा आपको, हमने पढ़ा था टेक्नोलॉजिकल, एक टेक्नोलॉजिकल सिंगुलैरिटी शब्द हमने पढ़ा था। कहा जा रहा है कि 2045 तक जो मशीनें हैं वो इंसान से भी एडवांस होने लगेगी, जिसे हमने टेक्नोलॉजिकल सिंगुलैरिटी नाम दिया था। तो ऐसे सभी रोबोट जो इंसान की तरह दिखते हैं और इंसान की तरह काम करने के लिए उन्हें बनाया जाता है, वो ह्यूमनॉइड रोबोट कहलाते हैं। इसमें भी दो प्रकार हैं। शुरुआत में जो ह्यूमनॉइड रोबोट बनाए गए उसमें सामान्य प्रोग्रामों का इस्तेमाल किया जाता था। अब ह्यूमनॉइड रोबोट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग किया जा रहा है और जो सोफिया है वो पहली एआई आधारित ह्यूमनॉइड रोबोट मानी जाती है। पर और भी उदाहरण है, ये उदाहरण जरूर देखिए दोस्तों आप। जैसे एक है, ये इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न आते हैं, एटलस। तो एटलस का आविष्कार अमेरिका की रोबोटिक्स कंपनी बोस्टन डायनेमिक्स ने किया था। अब प्रश्न क्या आएगा, एटलस किस प्रकार का रोबोट है? तो जवाब दे रहे होंगे यह एक ह्यूमनॉइड रोबोट है। एटलस के बाद दूसरा उदाहरण है पैटमैन। पैटमैन भी बोस्टन डायनामिक्स के द्वारा बनाया गया था और ये पुशअप लगा सकता था दोस्तों, ठीक है, एक्सरसाइज कर सकता था, वॉक कर सकता था। पैटमैन के बाद टोपियो, टोपियो वियतनाम की एक कंपनी है टॉसी, इसके द्वारा बनाया गया था और ये टेबल टेनिस खेल सकता था। फिर एक रोबोट है, इसका नाम है रोबोनॉट, रोबोनॉट वन, रोबोनॉट टू, रोबोनॉट थ्री। ये जो रोबोनॉट है दोस्तों, ये बेसिकली नासा के द्वारा बनाए गए ह्यूमेनॉइड रोबोट हैं जिन्हें भेजा गया था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। रोबोनॉट के बाद जापान में भी एक एस्ट्रोनॉट बनाया गया जिसका नाम था कीरोबो, इसे भी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा गया। फिर रशिया में भी एक एस्ट्रोनॉट बनाया गया जिसका नाम था फेडोर, इसे भी दोस्तों इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजा गया। फिर अगला नाम है साइमन, ये सोशली अवेयर ह्यूमेनॉइड है दोस्तों। एक है ड्रीमर, रिसर्चर रोबोट है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा और नाम है जैसे आप जानते हैं सोफिया, हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे सोफिया के बारे में, जिया जिया, फिर एरिका, फिर नैडनी, फिर जुंको चिहिरा, ये सारे भी किसके उदाहरण हैं? ये सभी ह्यूमेनॉइड रोबोट के उदाहरण हैं। ओशियन वन, नाव, रॉबर, पेपर, ये सब ह्यूमनॉइड रोबोट हैं। प्रश्न आ सकते हैं, इसीलिए हमने अलग-अलग रोबोट को यहाँ पर रखा है, इनके नाम याद रखिएगा। रोबोनॉट इंपॉर्टेंट है, सोफिया इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न ज्यादा बनते हैं। तो याद रखें, ऐसा रोबोट जो इंसान की तरह होता है उसे ह्यूमनॉइड कहा जाता है। उदाहरण है एटलस, सोफिया, रोबोनॉट, पैटमैन, कीरोबो, फेडरोर, ठीक है, फेडोर, ड्रीमर, जिया जिया, एरिका, ये सारे इसके उदाहरण हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अगला है ऑगमेंटिंग रोबोट या संवर्धित रोबोट। ये दोस्तों ऐसे रोबोट हैं, ठीक है, ऐसे रोबोट हैं जो मानव की, जो मानव की क्षमता बढ़ाने का काम करते हैं, जो इंसान की कैपेसिटी को बढ़ाने का काम करते हैं। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है प्रोस्थेटिक्स। अब आपने देखा होगा दोस्तों कई जगह पर, जैसे कि अगर मान लीजिए किसी इंसान का अनफॉर्चुनेटली एक्सीडेंट हुआ और पैर नहीं है, तो उस पैर को आज रोबोट की सहायता से लगाया जा सकता है। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम प्रोस्थेटिक लेग कहते हैं। तो इनका इस्तेमाल किया जाता है। एक्सो हो गया, हॉल हो गया, तो ऐसे सभी रोबोट जो मानव की क्षमता बढ़ाने का काम करते हैं या फिर मानव के जो बाहरी अंग हैं उनके प्रत्यारोपण का काम करते हैं, ऐसे सभी रोबोट को दोस्तों हम ऑगमेंटिंग रोबोट कहते हैं, संवर्धित रोबोट कहते हैं। याद रखिएगा, पूछा भी जा सकता है कि व्यक्तियों में जो कृत्रिम पैर लगाने के लिए किस प्रकार के रोबोट का इस्तेमाल किया जाता है, आर्टिफिशियल लेग्स लगाने के लिए किस प्रकार के रोबोट का यूज करते हैं, ऑगमेंटिंग रोबोट का इस्तेमाल किया जाता है। अगला है दोस्तों टेली ऑपरेटेड रोबोट। अब यहाँ पर शब्द को समझो, एक शब्द है टेली और दूसरा शब्द है ऑपरेटेड, मतलब दूर से जिन रोबोट को जो टेली दूर से ऑपरेट हो सके। लेकिन यहां पर दो चीजें हैं, टेली ऑपरेटेड में एक तो आ रहा है कि ये दूर से ऑपरेट होते हैं और इन रोबोट का इस्तेमाल सामान्यतः ऐसी जगह पर किया जाता है जहां पर इंसान नहीं पहुंच पाता। एग्जाम्पल के लिए पानी में बहुत नीचे जाना है, दूसरे ग्रह पर जाना है, तो वहां पर अभी हम रोवर्स को भेजते हैं, वहां हम लैंडर्स को भेजते हैं, इंसान नहीं जा पाता। तो ऐसे रोबोट को दोस्तों हम टेली ऑपरेटेड रोबोट कहते हैं, दूर से ऑपरेट होते हैं और इनका उपयोग हम एक्सट्रीम ज्योग्राफिकल कंडीशन में करते हैं। ड्रोन, सबमरीन, लैंडर, रोवर, ये सारे इसके अलग-अलग उदाहरण हैं। अगला है दोस्तों प्री प्रोग्राम्ड रोबोट। फिर से सिर्फ नाम पढ़ो, चीजों पे मत जाओ। प्री प्रोग्राम रोबोट एक ऐसे रोबोट होते हैं जिन्हें एक निश्चित तरीके से प्रोग्राम कर दिया जाता है और वो उसी काम को बार-बार दोहराते रहते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैंने एक रोबोट बनाया जिसका काम है यहां पर आके बार-बार टिक, ठीक है, ऐसे आवाज करना, तो ये प्री प्रोग्राम है। अब ये हमेशा ऐसे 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 करता रहेगा। ऐसे रोबोट को प्री प्रोग्राम्ड रोबोट कहा जाता है और इनका बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है फैक्ट्रीज में दोस्तों। ठीक है, फैक्ट्री में इनका बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होता है प्री प्रोग्राम रोबोट। अब दो शब्द हैं, इनको जरा ध्यान से समझो। एक है ऑटोनॉमस रोबोट और दूसरा है ऑटोमेशन रोबोट। दोनों में अंतर यह है दोस्तों कि जो ऑटोनॉमस रोबोट होते हैं उन्हें ह्यूमन सर्विस सर्वेलेंस की आवश्यकता नहीं पड़ती, मानव को उन्हें देखना नहीं पड़ता, उनकी निगरानी नहीं करनी पड़ती। जबकि जो ऑटोमेशन रोबोट होते हैं ये ह्यूमन सर्वेलेंस इनमें रिक्वायर्ड होता है और कई जगह पर आपको ऐसे रोबोट देखने मिलेंगे, जैसे कि ऑटोनॉमस रोबोट का उदाहरण है रूमबा वैक्यूम क्लीनर। आप एक बार इसे प्रोग्राम कीजिए, वो अपने हिसाब से चीजों को क्लीन करता रहेगा। लेकिन फैक्ट्री में जो प्री प्रोग्राम्ड रोबोट होते हैं वो दोस्तों ऑटोमेशन वाले रोबोट होते हैं, उन्हें मानव के निगरानी की आवश्यकता पड़ती है, ह्यूमन सर्वेलेंस की जरूरत पड़ती है। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला जो प्रकार है दोस्तों मोबाइल स्फेरिकल रोबोट या एम एस आर। ये ऐसे रोबोट होते हैं जो एक किसी निश्चित गोल आकृति के अंदर होते हैं। इंपॉर्टेंट नहीं है, आराम से पढ़ लीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा, नॉट इंपॉर्टेंट। इसके बाद है स्वार्म रोबोट, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो स्वार्म का मतलब होता है समूह में काम करना। जैसे कि मान लीजिए आप एक पजल बना रहे हैं, उस पजल के दस हिस्से हैं। जब तक आप उन दसों हिस्सों को नहीं जोड़ेंगे आप उस पजल को सॉल्व नहीं कर सकते। तो स्वार्म रोबोट भी ऐसे ही रोबोट होते हैं जो अलग-अलग रहते हैं दोस्तों, लेकिन वो काम साथ में रह करके करेंगे। जैसे मान लीजिए कि ये दस पंद्रह रोबोट हैं, ये आपस में मिलकर के एक टास्क को पूरा करते हैं, उन्हें स्वार्म रोबोट कहा जाता है। ठीक है, तो याद रखें ये सामूहिक रूप से कार्य करने वाले रोबोट हैं दोस्तों। स्वार्म के बाद अगला एग्जाम अगला है नैनो रोबोट। अब यहीं से समझ में आ रहा होगा, नैनो रोबोट, माइक्रो रोबोट। जो नैनो आकृति के रोबोट होंगे उन्हें नैनो रोबोट कहा जाएगा। इसकी परिभाषा कुछ इस तरह से होती है, जीरो दशमलव एक से लेकर के दस माइक्रोमीटर तक के जो रोबोट होंगे उन्हें नैनो रोबोट कहा जाएगा। अभी इन पर काम चल रहा है, बहुत जगह तो काम हो चुका है लेकिन अभी भी बहुत सारा काम होना बाकी है। और पता है नैनो रोबोट सबसे ज्यादा जरूरी कहां पर है? चिकित्सा के क्षेत्र में, मेडिकल के क्षेत्र में। अभी भी हम रोबोट का इस्तेमाल कर रहे हैं पर जब हम उतने छोटे नैनो रोबोट बना पाएंगे तब हम पूरी की पूरी मेडिकल फील्ड को बदल देंगे दोस्तों। तो इसीलिए नैनो रोबोट्स बनाए जा रहे हैं, इन पर रिसर्च हो रही है, छोटे से छोटे रोबोट बनाए जा रहे हैं ताकि ह्यूमन की खास तौर पर हेल्थ में वो बहुत ज़्यादा मदद कर सकें। फिर ये स्पेस में भी बहुत मददगार साबित होंगे। तो यहाँ पर नैनो रोबोट्स जरूरी काम होते हैं। अच्छा, नैनो रोबोट्स के कुछ पार्ट होते हैं, जैसे नैनो रोबोट में बायोचिप का इस्तेमाल किया जाता है। अभी जो चिप हम इस्तेमाल करते हैं उसमें सिंपल क्या होता है दोस्तों, उसमें आ, ये सॉफ्टवेयर वगैरह होते हैं। बायोचिप का निर्माण करने के लिए हम उसमें बायोलॉजिकल मटेरियल का इस्तेमाल भी करेंगे। फिर इसमें न्यू बॉट्स होते हैं, अर्थात न्यूक्लिक एसिड रोबोट, जिसमें हम डीएनए का इस्तेमाल करते हैं। फिर बैक्टीरिया का इस्तेमाल करने वाले नैनो रोबोट होंगे, वायरस के द्वारा बनाए गए नैनो रोबोट होंगे और थ्री डी प्रिंटिंग करने वाले नैनो रोबोट होंगे, जो कि मानव के एक पूरे के पूरे, जैसे आपकी उंगली कट गई तो इसी उंगली को दोबारा प्रिंट कर पाएंगे, वो सारी चीजें बनाने की कोशिश की जा रही है। नैनो रोबोट के बाद अगला है दोस्तों माइक्रो रोबोट। ऐसे रोबोट जो कि एक मिलीमीटर से कम आकार के होंगे उन्हें माइक्रो रोबोट कहा जाएगा। चलिए, तो अब तक हमने कितने प्रकार पढ़ लिए? हमने दस प्रकारों का अध्ययन किया। सबसे पहले क्या पढ़ा था दोस्तों हमने? तो हमने ह्यूमेनॉइड रोबोट पढ़ा था। मानव की तरह दिखने वाले रोबोट को ह्यूमेनॉइड रोबोट कहा जाता है। एटलस, सोफिया, जिया जिया, एरिका, ठीक है, पैटमैन, कोरोबो, रोबोनॉट, ये सभी किसके उदाहरण हैं? ह्यूमेनॉइड रोबोट के उदाहरण हैं। इसके बाद दोस्तों हमने क्या पढ़ा? हमने एक प्री प्रोग्राम्ड रोबोट के बारे में पढ़ा। इन्हें प्रोग्राम कर दिया जाता है और ये उसी काम को बार-बार दोहराते रहते हैं। फिर हम आगे बढ़े, हमने एक स्वार्म रोबोट के बारे में पढ़ा। ऐसे रोबोट जो समूह में रह करके काम करते हैं, स्वार्म रोबोट कहलाते हैं। हम और आगे बढ़े, हमने एक ऑटोनॉमस और ऑटोमेशन रोबोट के बारे में पढ़ा। ऑटोनॉमस में ह्यूमन सर्वेलेंस की जरूरत नहीं होती, ऑटोमेशन में मानव के निगरानी की जरूरत होती है, ठीक है। फिर हम और आगे बढ़े दोस्तों, हमने नैनो रोबोट्स की बात की और नैनो रोबोट ऐसे रोबोट हैं जो जीरो दशमलव एक नैनोमीटर से लेकर के दस नैनोमीटर के आकार के होते हैं। इसमें कई पार्ट होते हैं, कुछ बैक्टीरिया के आधार पर होंगे, कुछ वायरस के आधार पर होंगे, डीएनए के आधार पर होंगे, जिन्हें न्यू बॉट कहा जाएगा दोस्तों। तो ये अलग-अलग इनके प्रकार होते हैं। तो ये हमने कुछ प्रमुख प्रकार पढ़े हैं अब तक रोबोटों के।
अब आपको याद होगा आखिरी में हमने देखा था मोबिलिटी के बेसिस पर रोबोट, अर्थात किस तरीके से रोबोट एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं। तो इसके आधार पर हमने देखा था कि कुछ रोबोट में पैर होते हैं, कुछ रोबोट में पंख होते हैं। तो इनकी चर्चा जरा अब हम कर लेते हैं। तो इसमें पहला आता है दोस्तों पहिए वाले रोबोट। तो ऐसे रोबोट जिनमें मूवमेंट के लिए एक पहिया होता है उन्हें कहा जाता है सिंगल व्हील रोबोट। इनको दोस्तों बॉल्ड रोबोट भी कहा जाता है क्योंकि फिर सामान्यतः इसमें बॉल का इस्तेमाल किया जाता है मूवमेंट के लिए। सबसे पहला बॉल्ड रोबोट 2005 में प्रोफेसर रॉल्फ हॉलिस के द्वारा तैयार किया गया था। तो अगर आपसे पूछा जाए कि एक पहिए वाले रोबोट को क्या कहते हैं, तो इसे बॉल्ड रोबोट भी कहा जाता है क्योंकि उसमें पहिए के स्थान पर मूवमेंट के लिए बॉल का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इसके बाद है दोस्तों ओमनी व्हील। इसका अर्थ है इसमें बहुत सारे पहिए मिलकर के एक बड़ा पहिया बनाते हैं। सीए को एक पहिए वाला एक लकड़ी का रोबोट है, ठीक है, लड़की है माफ कीजिए, ठीक है, सीए को, ठीक है। सेगवे लूमो रोबोट एक दो पहिए वाला रोलिंग रोबोट है। चार पहिए वाला रोबोट स्कार्ब है जिसे नासा ने रोवर के रूप में प्रयोग किया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है दोस्तों पैर वाले रोबोट। इनमें पैर होते हैं, इसमें व्हील्स नहीं होते, इनमें पैर होते हैं दोस्तों। ठीक है, तो इसमें एक है होपिंग रोबोट, यह मोनोपेडल, इसमें एक ही पेडल होता है, ऐसा रोबोट है। पाइप्ड रोबोट, यह मनुष्य के समान दिखने वाले रोबोट हैं और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है होंडा का असीमो। इसकी फोटो सर्च कीजिएगा असीमो की, बहुत ही बढ़िया फोटो आपको दिखेगी। और सोनी का क्यूरियो, सोनी का क्यूरियो। फिर है दोस्तों <clears throat> अच्छा, रोमेला ने भी बनाया था strider, self excited triplet tripedal dynamic experimental robot. ये जो स्ट्राइडर है ये तीन पैर वाला एक रोबोट है दोस्तों। और फिर एक इंपॉर्टेंट है बिग डॉग, इसके बारे में पूछा जा सकता है। बिग डॉग एक ऐसा रोबोट है जिसमें दोस्तों चार पहिए होते हैं, इसे क्वाड्रोपेडल कहा जाता है। तो मोनोपेडल जिसमें सिर्फ एक पैर होगा, ठीक है, बाईपेडल जिसमें दो पैर होंगे, ट्राईपेडल जिसमें तीन पैर होंगे और क्वाड्रोपेडल जिसमें चार पेडल होंगे। क्वाड्रोपेडल का एग्जाम्पल पूछ सकता है तो बताइएगा बिग डॉग। बिग डॉग क्या है? एक चार पहिए वाला रोबोट है जिसका इस्तेमाल सामान्यतः सेना के क्षेत्र में किया जाता है, आर्मी के क्षेत्र में किया जाता है। असीमो क्या है? दो पैर वाला एक रोबोट है जो होंडा कंपनी ने विकसित किया था। क्यूरियो क्या है? दो पैर वाला एक रोबोट है जो सोनी कंपनी के द्वारा विकसित किया गया था। स्ट्राइडर क्या है? तीन पैर वाला एक रोबोट है जो कि रोमेला कंपनी के द्वारा बनाया गया था। एक एक फैक्ट जो यहाँ मैंने बोला है बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा दोस्तों। अब इसके बाद अगले आते हैं स्विमिंग रोबोट, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है अब उड़ने वाले रोबोट अर्थात फ्लाइंग रोबोट। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण आप जानते हैं दोस्तों, इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है ड्रोन, जिन्हें अनमैंड एरियल व्हीकल कहा जाता है, यूएवी कहा जाता है, unmanned aerial vehicle drone. Drone का इस्तेमाल आप जानते हैं कि एक यंत्र है जिसको आप रिमोट के द्वारा चला सकते हैं। अब ड्रोन का इस्तेमाल हर जगह हो रहा है। सबसे ज्यादा इस्तेमाल रक्षा के क्षेत्र में है, जहां पर हम सर्वेलेंस के लिए, एयर अटैक करने के लिए ड्रोन का प्रयोग करते हैं। वहीं अब फोटोग्राफी में भी हम ड्रोन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने लगे हैं दोस्तों। तो पढ़ते हैं इनके बारे में कि ये एरियल व्हीकल होते हैं बेसिकली। इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे कि air penguin, air ray, air jelly, ये सब सोलर एनर्जी से चलने वाले रोबोट हैं, ठीक है। जो रोबोट अपने पंखों की सहायता से पक्षियों की तरह उड़ते हैं उन्हें ऑर्निथोप्टर कहा जाता है। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे रोबोट जो पक्षी की तरह उड़ सकते हैं उन्हें दोस्तों ऑर्निथोप्टर कहा जाता है। एक अगला शब्द है डेल फ्लाई। यह डेल्ट यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी की माइक्रो एयर व्हीकल लैब के द्वारा विकसित किया गया है। रोबो मधुमक्खी या इसका नाम है रोबो बी, ठीक है, रोबो बी। यह छोटा रोबोट थिएटर उड़ान के लिए सक्षम है। तो ये कुछ अलग-अलग उदाहरण हैं। सबसे बड़ा जो यूज है वो दोस्तों unmanned, unmanned air, aerial vehicle है, जिसे हम ड्रोन के नाम से जानते हैं। तो ये प्रमुख प्रकार थे। अच्छा एक और बच्चा माफ कीजिए, वर्चुअल रोबोट। वर्चुअल रोबोट समझिए, यहाँ पर जहां पर भी ये शब्द आएगा वर्चुअल, इसका मतलब ये बाहर कोई चीज नहीं है। वर्चुअल का मतलब है कि एक सॉफ्टवेयर है या फिर एक प्रोग्राम है, जैसे कि वर्चुअल गेम। वर्चुअल गेम में हम क्या करते हैं, तो हमारे ऊपर वो एक अजीब सा चश्मा सा लगा देते हैं, ठीक है। अब उस चश्मे को आप लगाइएगा, फिर उसमें एक सॉफ्टवेयर आता है, आपको ऐसा लगेगा कि आप उस दुनिया में पहुंच चुके हैं। वर्चुअल क्रिकेट, वर्चुअल गेम। इसी तरह जहां जहां भी वर्चुअल शब्द आएगा, मान के चलिए कि वो दुनिया रियल नहीं है, वो एक कंप्यूटर का प्रोग्राम है, ठीक है।
अब यहाँ पर यह शब्द है वर्चुअल रोबोट, तो ये भी वर्चुअल रोबोट सिर्फ एक प्रोग्राम होते हैं। इसका सबसे एक उदाहरण है चैटबॉट। दुनिया का पहला चैटबॉट एलिजा थी। चैटबॉट क्या होते हैं? तो ऑनलाइन चैटिंग में जो सहायता करते हैं वो बॉट जिसके द्वारा हम online text messages file send कर पाते हैं वो चैटबॉट कहलाते हैं। अभी my G O V corona help desk chatbot को अवार्ड भी मिला था, जो हमने डिस्कस किया था ई गवर्नेंस वाले टॉपिक में। तो ये दोस्तों प्रमुख रोबोट के प्रकार हैं। यहाँ पर आखिरी में हमने जो रोबोट पढ़े, नाम याद रखिएगा, अलग-अलग रोबोट और उनके द्वारा कौन सा काम किया जाता है। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे दोस्तों और अपने छठवें टॉपिक को डिस्कस करेंगे, जहां हमें रोबोट के अनुप्रयोग पढ़ना है। एक बार देख लीजिए हम कितने टॉपिक कवर कर चुके हैं। तो हमने शुरुआत की थी दोस्तों टॉपिक पढ़ने से, जहां हमने, एक मिनट रुकिए, काफी सारा पढ़ लिया है, जहां हमने दोस्तों रोबोटिक्स का परिचय पढ़ा था, फिर हमने रोबोट के संक्षिप्त इतिहास को पढ़ा, हमने रोबोट के घटक पढ़े, रोबोटिक्स के नियम पढ़े और हमने रोबोट के अब प्रकार पढ़ लिए। अब हम डिस्कस करेंगे रोबोट के अनुप्रयोग, फिर हम बात करेंगे प्रमुख रोबोटों की और फिर हम चर्चा करेंगे भारत में रोबोटिक्स की। ये तीन टॉपिक हम आपको अभी कराएंगे, लेकिन जो अन्य वाला टॉपिक है दोस्तों ये हम अगली क्लास जब इलेक्ट्रॉनिकी की करेंगे तो उसमें पढ़ेंगे। बहुत छोटा सा पोर्शन है, 10-12 फैक्ट है, इनका पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा। एक काम कीजिएगा, ये पीडीएफ में से पढ़ लेना, ठीक है, तो वो टॉपिक खत्म हो जाएगा। अन्य में बेसिकली कुछ फैक्ट और करंट अफेयर्स हैं जो आप पीडीएफ से पढ़ेंगे, क्योंकि वो पढ़ाने जैसे है नहीं है, एक एक लाइन के फैक्ट हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं और अब हम रोबोट के अनुप्रयोगों का अध्ययन करेंगे। रोबोट के अनुप्रयोग का मतलब यह है कि रोबोट का इस्तेमाल कहां-कहां पर किया जाता है और किस तरह और कौन से रोबोट का इस्तेमाल किया जाता है। तो इन्हें हम सात भागों में बांट करके पढ़ेंगे। हम उद्योग में रोबोट का प्रयोग देखेंगे, चिकित्सा में देखेंगे, घर में देखेंगे, आर्मी में देखेंगे, डिजास्टर मैनेजमेंट, अंतरिक्ष और अन्य। इसमें से भी हम पांच टॉपिक डिस्कस करेंगे, बाकी दो इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, अब इसमें सबसे पहले है दोस्तों उद्योग के क्षेत्र में रोबोट का इस्तेमाल। सबसे बड़ी फील्ड है अगर रोबोट का तो वो इंडस्ट्रियल रोबोट है और बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है इंडस्ट्रियल रोबोट का। ठीक है, पहला इंडस्ट्रियल रोबोट आप जानते हैं यूनिमेट था, जो कि यूनिमेशन कंपनी के द्वारा बनाया गया था 1954 में, जिसे जनरल मोटर्स की न्यू जर्सी फैक्ट्री में लगाया गया था। तब से लेके अब तक बहुत सारे रोबोट्स बनाए गए हैं और सबसे ज्यादा यूज इनका हो रहा है इंडस्ट्रीज में। तो इंडस्ट्रीज में इनका इस्तेमाल क्यों होता है? तो किसी भी भाग को जोड़ना है, खासतौर पर उठाना है, इन पैकिंग करनी है, इन सब में रोबोट का इस्तेमाल होता है। दोस्तों ये जो इंडस्ट्रियल रोबोट है इन्हें चार अलग-अलग तरीके से बांटा गया है। पहला होता है पिक एंड प्लेस रोबोट। तो नाम से ही समझ में आ रहा है, ये ऐसे रोबोट हैं जो किसी वस्तु को एक जगह से उठाकर दूसरी जगह रखते हैं। ये बहुत ज्यादा यूजफुल रोबोट होते हैं, पिक एंड प्लेस रोबोट। ठीक है, दूसरे नंबर पर है पॉइंट टू पॉइंट रोबोट। इनका इस्तेमाल वेल्डिंग और ड्रिलिंग के लिए किया जाता है। फिर है कंटीन्यूअस पाथ रोबोट। इस वर्ग के रोबोट का प्रयोग स्प्रे पेंटिंग, चादर को काटने इत्यादि के लिए किया जाता है। फिर है असेंबली ऑपरेशन रोबोट। इस वर्ग के रोबोट का इस्तेमाल असेंबली लाइन में किया जाता है। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि पॉइंट टू पॉइंट रोबोट या पिक एंड प्लेस रोबोट किस प्रकार के रोबोट हैं, तो ये औद्योगिक रोबोट कहलाते हैं दोस्तों, ये इंडस्ट्रियल रोबोट कहलाते हैं। ठीक है, इसके बाद दूसरा है चिकित्सा के क्षेत्र में रोबोट का इस्तेमाल। फिर से बता दूं कि बहुत बड़ा यूज है मेडिकल के क्षेत्र में, और आज जब हम जाते हैं मेडिकल सर्जरी के लिए तो मेडिकल सर्जरी रोबोट के द्वारा ही की जाती है। जैसे पहले आंखों की जब सर्जरी की जाती थी तो जनरली आंख में छोटा सा चीरा लगाया जाता था, फिर उसके बाद सर्जरी की जाती थी। अब वही चीज रोबोट के द्वारा की जाती है और रोबोट के द्वारा आसानी से आई सर्जरी को परफॉर्म किया जाता है। तो रोबोट का इस्तेमाल सर्जरी में या मेडिकल क्षेत्र में किस तरह होता है, इसके लिए कुछ शब्द हैं। पहला है रोबोटिक प्रोस्थेटिक, अंग प्रत्यारोपण। तो हमने अभी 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 ऑगमेंटेशन रोबोट के बारे में चर्चा की थी। ऐसे रोबोट जो मानव की क्षमता को बढ़ाने का काम करते हैं। तो रोबोट का इस्तेमाल अंग प्रत्यारोपण के लिए बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। हाथ या पैर, इन सब में रोबोट का यूज किया जाता है, जिन्हें हम प्रोस्थेटिक्स कहते हैं। फिर दूसरा है रोबोटिक ऑर्थोटिक्स। इस रोबोटिक प्रणाली का उपयोग लकवाग्रस्त अंगों से कार्य करवाने के लिए किया जाता है। अगला शब्द है रोबोटिक सर्जरी। जानते हैं सर्जरी में रोबोटिक उपकरणों का प्रयोग। रोबोटिक नर्स, रोबोटिक नर्स का प्रयोग मुख्य रूप से मरीजों की देखभाल तथा स्वास्थ्य संबंधी आंकड़ों को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। कुछ उन्नत रोबोटिक नर्स आदेश देने पर खाना, पानी, दवा आदि मरीज तक पहुंचा सकते हैं। एक उदाहरण है फ्लो, ठीक है, कार्नेगी मेलन यूनिवर्सिटी ने बनाया था। हेल्पमेट व्हील्ड जो ट्रांजिशन रिसर्च कॉरपोरेशन द्वारा बनाया गया था, और रीबा, ये सभी रोबोटिक नर्स के उदाहरण हैं। RIBA robot for interactive body assistant, ये इसका फुल फॉर्म है। तो ये भी दोस्तों एक रोबोटिक नर्स है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आगे इसके बाद है अगला इस्तेमाल इसमें अगला शब्द है दोस्तों cyber knife. Cyber knife system is a radiation therapy device manufactured by Accuray Incorporated. The system is used to deliver radio surgery. यह एक विकिरण थेरेपी उपकरण है। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि साइबर नाइफ क्या है। इसके बाद है द विंची सर्जिकल सिस्टम। यह इसका इस्तेमाल सर्जरी में किया जाता है। Hospy, a hospital delivery robot manufactured by the Panasonic. Okay, तो ये इस्तेमाल है मेडिकल क्षेत्र में रोबोट का। चलिए दोस्तों, अब इसके बाद हमें अंतरिक्ष में रोबोट के प्रयोग को समझना होगा। जैसे हम चिकित्सा के क्षेत्र में रोबोट का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक इसी तरह अंतरिक्ष में भी रोबोट एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। किस तरीके से साहब? तो अगर हमें दूसरे ग्रहों पर जाना है, वहां पर रिसर्च करनी है, तो ये सारा काम हम रोबोट की सहायता से ही कर पाते हैं। जब हमने चंद्रयान को भेजा तो वहां भी हमें प्रज्ञान की जरूरत पड़ी थी दोस्तों, जो वहां पर एक रोवर का काम कर रहा था। विक्रम नाम के लैंडर की आवश्यकता पड़ी थी। जितने भी मिशन होते हैं दूसरे ग्रहों पर, वो लेकर के जाते हैं इसी प्रकार के रोबोट को, जो हमें वहां से जानकारी कलेक्ट करके देते हैं। तो अंतरिक्ष में रोबोट का बहुत ज्यादा इस्तेमाल है। तो अंतरिक्ष में ऑर्बिटर का प्रयोग किया जाता है, रोवर्स का प्रयोग किया जाता है, लैंडर्स। ऑर्बिटर जो चक्कर लगाते रहते हैं, लैंडर जो किसी भी इक्विपमेंट को किसी ग्रह या दूसरे टेरेस्ट्रियल प्लेनेट पर लेके जाते हैं, और रोवर जो कि उसमें से बाहर निकल करके डेटा कलेक्ट करने का काम करता है। उदाहरण क्या है? तो इसके कुछ उदाहरण हैं, जैसे कि रोबोनॉट। तो ये रोबोनॉट हमने आपको बताया कि ये ह्यूमेनॉइड है जिसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर भेजा गया था। अगला है स्पाइडर नॉट। यह एक मकड़ी रोबोट है जो कि नासा के द्वारा डिजाइन किया गया है। स्पेस प्रोब, ये अंतरिक्ष यात्रियों का यान है दोस्तों, जिसे स्पेस प्रोब कहा जाता है। लूनर रोबोटिक रोवर, ठीक है। रोसेटा, यूरोपीय यूनियन पहली बार किसी धूमकेतु पर रोबोटिक रोवर को उतारा था। स्पिरिट, ठीक है, मार्स ऑर्बिटर रोवर जो कि 2004 से 2010 तक काम किया। इनसाइट और माइटी ईगल। और जब भारत ने अपना चंद्रयान भेजा था तो उसमें एक ऑर्बिटर था दोस्तों, लैंडर जो कि वहां जाके उतरा, इसका नाम विक्रम था, और रोवर जिसे डेटा कलेक्ट करने का काम करना था, इसका नाम प्रज्ञान था। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है कि चंद्रयान टू के लिए जो हमने आ, रोवर का इस्तेमाल किया वो क्या है, प्रज्ञान, और लैंडर क्या है दोस्तों, विक्रम।
आगे बढ़ते हैं। इसके बाद डिजास्टर मैनेजमेंट, एक और ऐसी फील्ड जहां पर बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है रोबोटिक का। इसमें ऐसे उपकरण आते हैं जैसे कई बार मान लीजिए कोई सबमरीन डूब गई या कोई एरोप्लेन कहीं आ, नहीं मिल रहा है या फिर समुद्र के नीचे जहाज डूब गया, तो वहां पर चीजों को ढूंढने के लिए हम रोबोट का इस्तेमाल करते हैं। कई बार बाढ़ में कहीं पर मलबा वगैरह बहुत ज्यादा आ गया है तो लोगों को निकालना है, आग में से लोगों को निकालना है, वहां पर भी हम रोबोट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ उदाहरण हैं जैसे कि blue fin 21 submarine robot, इसका प्रयोग मलेशियाई विमान एम एच थ्री सेवेंटी की खोज के लिए हिंद महासागर में किया गया था। हैदराबाद साइंस सोसाइटी के वैज्ञानिकों ने ऐसे रोबोट का निर्माण किया है जो भूकंप के मलबे में फंसे हुए लोगों को बाहर निकाल सकता है। एटलस, एक एटलस ह्यूमेनॉइड था और एक एटलस डीआरडीओ ने बनाया है। इसके द्वारा आग में फंसे हुए व्यक्तियों को निकाला जा सकता है। कुछ दूसरे आपदा प्रबंधन में pioneer, Seneca, sensor network with mobile robot for disaster management, ये सेनेका का फुल फॉर्म है। तो ये अलग-अलग रोबोट हैं जिनका इस्तेमाल डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए किया जाता है या डिजास्टर आने पर इन रोबोट को यूज करते हैं दोस्तों। अगला है सैन्य रोबोट या मिलिट्री में रोबोट का इस्तेमाल किस प्रकार से होता है। तो ये हम सभी लोग जानते हैं कि मिलिट्री में ड्रोन का इस्तेमाल होता है, फिर और दक्ष है और एफ इंसेस है जो डीआरडीओ द्वारा बम का पता लगाने के लिए बनाए गए हैं, चीता, वाइल्ड कैट, टेलकॉन। और अभी जब हम आपको डीआरडीओ के रोबोट पढ़ाएंगे तो वहां आपको देखने मिलेगा। अभी हमने बिग डॉग की चर्चा की थी, वो भी एक सैन्य रोबोट है जिसमें चार पहिए होते, चार पैर होते हैं दोस्तों। ठीक है, तो सैन्य के क्षेत्र में भी अभी हम पढ़ेंगे कि डीआरडीओ द्वारा कौन-कौन से रोबोट बनाए गए हैं और वो सारे रोबोट सेना के क्षेत्र में इस्तेमाल किए जाते हैं, मिलिट्री में इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है, अब इसके बाद दोस्तों हमारा छठवां पॉइंट भी हो गया। अब हम मुख्य रोबोटों की चर्चा करेंगे। तो हमने क्या पढ़ा एक बार देख लेते हैं। हमने देखा कि अंतरिक्ष के क्षेत्र में अलग-अलग प्रकार के रोबोट इस्तेमाल होते हैं, खास तौर पर लैंडर और रोवर का इस्तेमाल किया जाता है। हमने पढ़ा था शुरुआत में कि मंगल पर 1997 में स्पॉर्नियर नाम का पहला रोवर भेजा गया था। चंद्रयान 2 में विक्रम नाम का लैंडर था और प्रज्ञान नाम का रोवर था। अभी जब भारत गगनयान की तैयारी कर रहा है तो हम स्पेस प्रोब बना रहे हैं और व्योम मित्र नाम के रोबोट को यात्रियों के साथ भेजेंगे जो उनकी सहायता कर सकता है।
अमेरिका की नासा ने रोबोनॉट नाम का एक ह्यूमनॉइड बनाया जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर गया था। फिर कीरोबो जो कि जापान की एजेंसी के द्वारा बनाया गया। रोसेटा यूरोपीय यूनियन के द्वारा धूमकेतु पर उतारा गया। ठीक है, तो ये हमने अंतरिक्ष में पढ़ा। चिकित्सा के क्षेत्र में हमने देखा कि वहां पर नर्स बनाए जा रहे हैं जिन्हें रोबो नर्स कहा जा रहा है, जिसमें रीबा सबसे इंपॉर्टेंट एक रोबो नर्स का काम करती है दोस्तों। वहां पर प्रोस्थेटिक का इस्तेमाल किया जा रहा है, रोबोटिक सर्जरी हो रही है। इन क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है मेडिकल साइंस में। इंडस्ट्री में पिक एंड प्लेस रोबोट सबसे इंपॉर्टेंट काम प्ले करते हैं। कंटिन्यूअस रोबोट जो स्प्रे पेंटिंग वगैरह का काम करते हैं, ये सारे रोबोट भी हमने डिस्कस किए। और फिर आखिरी में आर्मी के क्षेत्र में। अब हमारे सातवें टॉपिक की हम चर्चा करेंगे, जहां हमें दुनिया के कुछ प्रमुख रोबोटों की चर्चा करनी है कि दुनिया में कौन-कौन से प्रमुख रोबोट बनाए गए हैं। आइए हम इस सातवें टॉपिक की चर्चा करते हैं दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहला नाम है सोफिया रोबोट का। सोफिया के बारे में हम जानते हैं दोस्तों कि 2016 में 2016 में हैंसन रोबोटिक्स, जो कि सिंगापुर की एक कंपनी, हांगकांग की एक कंपनी है, उसके द्वारा इसे तैयार किया गया है। इसे बनाने वाले हैं डेविड हैंसन। सोफिया एक एआई आधारित ह्यूमनॉइड रोबोट है जो सऊदी अरब की रोबोटिक नागरिक भी है। सोफिया का जो चेहरा है वो हॉलीवुड अभिनेत्री ऑड्री हेपबर्न के जैसा बनाया गया है। भारत में 2017 में सोफिया आई थी, जहां इसने मुंबई के टेक फेस्टिवल में पार्टिसिपेट किया था। वहीं दोस्तों एक और बात इंपॉर्टेंट है कि मध्य प्रदेश के इंदौर में 4 अक्टूबर 2019 को भी सोफिया आई थी, जहां उसने इक्यावनवे राउंड स्क्वायर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था। दोस्तों ये बासठ प्रकार के फेशियल एक्सप्रेशन बना सकती है। ये ह्यूमनॉइड और इंटरैक्टिव रोबोट है। तो सोफिया के बारे में ये बातें याद रखिएगा। इसे हैंसन रोबोटिक्स, डेविड हैंसन की कंपनी है, हांगकांग में 14 फरवरी 2016 को तैयार किया गया। इंदौर कब आई दोस्तों? तो 4 अक्टूबर 2019 को इक्यावनवे राउंड स्क्वायर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में ये इंदौर आई थी। 2017 में पहली बार मुंबई भारत में इनका प्रवेश हुआ था। और ये सऊदी अरब की नागरिक भी हैं, अर्थात ये पहली रोबोट हैं जिन्हें किसी देश ने नागरिकता प्रदान की है। ठीक है, अब इसके बाद हमें 15 रोबोट की चर्चा करनी है जो अलग-अलग काम करते हैं। इसमें पहला रोबोट है दोस्तों असीमो। असीमो का फुल फॉर्म है Advanced step in innovative mobility. Please remember the full form. ये 2000 में होंडा कंपनी के द्वारा बनाया गया रोबोट है, जिसे अभी टोक्यो जापान के एक म्यूजियम में रखा गया है। इसमें दो, ये इंसान की तरह ही दिखता है, छोटा सा, ठीक है, रोबोट है असीमो। फुल फॉर्म याद रखिएगा, advance step in innovative mobility. फिर रोबोनॉट हम चर्चा कर चुके हैं, एटलस हम चर्चा कर चुके हैं, बोस्टन कंपनी के द्वारा बनाया गया। रोबोडॉग, रोबोडॉग को स्पॉट रोबोट भी कहा जाता है। यह गूगल के द्वारा बनाया गया चार पैरों वाला एक रोबोट है जो घर के और अन्य बाहरी काम कर सकता है। अगला है दोस्तों वाकामारू। वाकामारू एक जापानीज रोबोट है जो कि मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्रीज के द्वारा बनाया गया है। नेचुरल कम्युनिकेशन कर सकता है ये इंसानों के साथ। अब यहां पर जो इंपॉर्टेंट है उसमें असीमो का नाम बहुत जरूरी है। Advance step in innovation mobility Honda company के द्वारा 2000 में बनाया गया। एटलस इंपॉर्टेंट और रोबोनॉट, इनकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। स्पॉट रोबोट या रोबोडॉग ये गूगल के द्वारा बनाया गया एक रोबोट है, इंपॉर्टेंट है। और वाकामारू ये जापान की कंपनी मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्रीज के द्वारा बनाया गया एक रोबोट है। आगे बढ़ें दोस्तों तो इसके बाद है एक रोबोट सैम, सैम रोबोट दुनिया का पहला वर्चुअल पॉलिटिशियन है दोस्तों, जहां जिसका इस्तेमाल न्यूजीलैंड में किया गया, जो कि न्यूजीलैंड के मतदाताओं की इच्छा से प्रेरित है। ये बहुत चर्चा में रहा था, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सैम रोबोट दुनिया का पहला वर्चुअल पॉलिटिशियन, वर्चुअल मतलब ये आभासी हो जाएगा, ठीक है, कहां पर? न्यूजीलैंड में। और न्यूजीलैंड में ही एला भी है जो एक रोबो कॉप है दोस्तों। आगे बढ़े, अगला है माइटी ईगल। ये prototype robotic lander developed by NASA. Mighty Eagle हमने अभी देखा था, अंतरिक्ष में इसका इस्तेमाल किया जाएगा, इनसाइड और माइटी ईगल, ठीक है। और ऑर्निथोप्टर, तो अभी हमने पढ़ा था ऑर्निथोप्टर बेसिकली ऐसे ड्रोन हैं जो कि पक्षियों की तरह उड़ते हैं। तो ऐसा रोबोट जो पक्षियों की तरह उड़ सकता है उसे दोस्तों ऑर्निथोप्टर कहा जाता है। इसके कुछ उदाहरण हैं, डेल फ्लाई, दूसरा है स्वाबनेट प्रोजेक्ट, स्मार्ट बर्ड और रोबो बी। ये सभी ऐसे रोबोट बनाए जाएंगे जो पक्षियों की तरह उड़ सकते हैं दोस्तों। अगला इसमें रोबोट है एक पहिए वाले रोबोट, रोलिंग रोबोट।
इंपॉर्टेंट नहीं है। पीपर सॉफ्ट बैंक रोबोटिक्स द्वारा बनाया गया एक हाफ ह्यूमनॉइड रोबोट है जो मानव की भावनाओं को पढ़ सकता है। ठीक है, कोबोट, कोबोट का फुल फॉर्म होता है कोलैबोरेटिव रोबोट। ये ऐसे रोबोट होते हैं जो बड़े रोबोट का सहायता का काम करते हैं, जो कि कोलैबोरेशन से काम करते हैं। इसकारा, इसका फुल फॉर्म याद रखना, फुल फॉर्म है selective compliance assembly robot arm. यह एक औद्योगिक रोबोट है। निको, इसका निर्माण एल यूनिवर्सिटी के द्वारा किया गया है। यह पहला रोबोट है जो अपने आप को आईने में पहचान सकता है। सॉफ्ट रोबोटिक्स, यह रोबोटिक्स की एक नई शाखा है जिसमें रोबोट के सभी भाग या मुलायम भाग बनाए जाते हैं। Rex, robotic exoskeleton first bionic man है। यह विश्व का पहला बायोनिक मैन रोबोट है। इसका निर्माण दुनिया भर से आधुनिक प्रोस्थेटिक के द्वारा किया गया है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों एक और सैम हो गया, एक इसमें बचा हुआ इंपॉर्टेंट है इबासिना। इसका निर्माण यूएई विश्वविद्यालय के द्वारा किया गया है और ये अरबी में बातचीत करता है, इबासिना रोबोट। अब साहब इसमें से जरूरी कौन-कौन है जो बहुत याद रखना है तो देख लेते हैं साहब। इसमें असीमो याद रखना बहुत जरूरी है, ASIMO advance step in innovation mobility याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरा इसमें याद रखें स्पॉट रोबोट जो कि गूगल के द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, फिर इसमें याद रखें सैम, सैम इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है दुनिया का पहला आभासी पॉलिटिशियन कौन सा है, तो जवाब होगा सैम। कहां पर? न्यूजीलैंड में। गूगल के द्वारा कौन सा रोबोट बनाया गया है? स्पॉट डॉग। ठीक है, याद रखिएगा गूगल के द्वारा चार पैरों वाला एक रोबोट है। फिर पूछा जाएगा दुनिया का पहला रोबोट जो अरबी भाषा बोलता है, एबिसिना। फिर पूछा जाएगा कि दुनिया का पहला रोबोट जो अपने आप को मिरर में पहचान सकता है, तो उसका नाम है नीको। यहाँ नहीं है, अगली उस पर था नीको। फिर पूछा जाएगा ऐसे रोबोट जो पक्षियों की तरह उड़ सकते हैं, क्या कहा जाता है? ऑर्थियोप्टर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑर्निथोप्टर, माफ कीजिए, ornithopter. Del fly, swan swan स्मावनॉट प्रोजेक्ट, स्मार्ट बर्ड और रोबोबी। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट है दोस्तों जो आपको याद रखना है। ठीक है, तो इस तरह हमने अपने सातवें टॉपिक को भी कंप्लीट कर लिया, जहां हमने कुछ प्रमुख रोबोटों की चर्चा की। अब हम एक मिनट का ब्रेक लेंगे और उसके बाद हम पढ़ेंगे भारत में रोबोटिक्स, रोबोटिक्स इन इंडिया। ठीक है।
चलिए दोस्तों, <clears throat> तो हमारी आज के क्लास के और रोबोटिक्स के टॉपिक के हम आखिरी टॉपिक को अब पढ़ेंगे, जहां हम भारत में रोबोटिक्स की चर्चा करेंगे। और रोबोटिक्स का जो करंट अफेयर्स है वो मैं आपको पीडीएफ में इसी के साथ प्रोवाइड कर दूंगा, तो वो आपको खुद पढ़ लीजिएगा, पर पढ़ जरूर लेना, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट नहीं है, कम से कम एक बार आप पढ़ लेंगे तो अगर कोई प्रश्न आता है तो वो आपसे बन जाएगा। तो भारत में रोबोटिक्स को हम तीन भागों में बांट करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हम एक छोटा सा परिचय लेंगे भारत में रोबोटिक्स का, फिर हम चर्चा करेंगे कि भारत में रोबोटिक्स के लिए कौन-कौन से मुख्य संस्थान बनाए गए हैं, और आखिरी में हम कुछ मुख्य भारतीय रोबोटों की चर्चा करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट इंडियन रोबोट्स को हम डिस्कस करेंगे जो डीआरडीओ और दूसरे इंस्टीट्यूट के द्वारा बनाए गए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों हम भारत में अगर रोबोटिक्स की बात करें तो इंडिया में रोबोट का इस्तेमाल तीन क्षेत्रों में सबसे ज्यादा किया जाता है। सबसे पहले मेडिकल साइंस, दूसरा आर्मी अर्थात मिलिट्री, और तीसरा इसका इस्तेमाल होता है स्पेस में। ये तीन ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर इंडिया में रोबोट का सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, एक दो फैक्ट जो पहले हम डिस्कस नहीं कर पाए थे, जैसे दुनिया में सबसे ज्यादा जहां रोबोट इस्तेमाल किए जाते हैं उस देश का नाम है चीन। ठीक है, भारत में रोबोट लगातार आगे बढ़ रहा है और माना जा रहा है कि आने वाले समय में भारत में भी रोबोट की सेल बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि भारत के पास एक बहुत बड़ा मार्केट है दोस्तों। ठीक है, अब भारत में रोबोट की सबसे बड़ा जो इंस्टीट्यूट है या वह संस्था जो रोबोट को देखती है भारत में, उसका नाम है केयर। ठीक है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। और अंतरराष्ट्रीय स्तर पर रोबोट की सबसे बड़ी संस्था का नाम है IFR, international federation of robotics. इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है कि आईएफआर क्या है, तो बता रहे होंगे कि यह दुनिया की सबसे बड़ी रोबोटिक्स की संस्था है। दोस्तों, यह एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसे उन्नीस सौ सतासी में बनाया गया था और इसका मुख्यालय जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में स्थित है। ठीक है, और भारत की सबसे बड़ी संस्था है केयर, जो डीआरडीओ के तहत दोस्तों काम करती है। इसके बारे में हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले टॉपिक में पढ़ा था, आज हम इसको और डिटेल में पढ़ेंगे। केयर के अलावा भारत में हिंदुस्तान, भारत में माफ कीजिए, केंद्रीय मशीन टूल संस्थान, आईआईटी मद्रास, भारतीय विज्ञान संस्थान Bengaluru, Indian science institute Bengaluru, Hyderabad विज्ञान सोसाइटी, ये सारे लोग भी मिलकर के भारत में रोबोटिक्स का काम करते हैं। और अभी-अभी भारत में रोबोटिक्स का काम करने के लिए बहुत सारे नए-नए स्टार्टअप बनाए हैं जो रोबोटिक्स के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। कुछ स्टार्टअप तो ऐसे हैं जो डीआरडीओ के साथ काम कर रहे हैं ताकि और अच्छे रोबोट बनाए जा सकें। मित्र, मानव ऐसे नए-नए रोबोट बनाए हैं इन्हीं स्टार्टअप के द्वारा। तो हम उनके बारे में भी पढ़ेंगे कि भारत के कौन-कौन से स्टार्टअप हैं जिन्होंने नए-नए रोबोट्स बनाए हैं और भारत में खास तौर पर रोबोट बनाने का जो काम कर रही है वो डीआरडीओ कर रहा है और डीआरडीओ की इकाई सीएआईआर। उसके अलावा जो अलग-अलग इंस्टीट्यूट हैं वो भी रोबोट बनाने के काम में लगे हुए हैं। तो सबसे पहले हम इसी संस्थान की चर्चा करेंगे कि ये केयर क्या है। तो इसका फुल फॉर्म हम पहले भी पढ़ चुके हैं, दोबारा पढ़ रहे हैं, centre for artificial intelligence and robotics. तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट भारत में यही है, centre for artificial intelligence and robotics. इसकी स्थापना अक्टूबर 1986 में आरोग्य पालराज के सहयोग से की गई थी। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है और यह डीआरडीओ के तहत काम करता है। नवंबर 2000 में कमांड कंट्रोल तथा कम्युनिकेशन व नेटवर्किंग तथा कम्युनिकेशन सीक्रेसी इन इलेक्ट्रॉनिक्स एवं रडार डेवलपमेंट को केयर के साथ मिला दिया गया। अब केयर ने कौन-कौन से प्रमुख कार्य किए हैं रोबोट के क्षेत्र में, तो केयर के द्वारा रोबोसेन बनाया गया है जो कि पेट्रोलिंग के लिए मदद करता है। फिर इसके द्वारा एक हॉट स्लज हैंडलिंग रोबोट बनाया गया जो नवल मटेरियल रिसर्च लेबोरेटरी के काम आता है। आपदा प्रबंधन के लिए, डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए स्नेक रोबोट बनाया गया है। नेत्र, नेत्र जो कि एक लाइट वेट ड्रोन है, अनमैन्ड एयर व्हीकल है। नेत्र बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है डीआरडीओ का। नेत्र के बाद है मुंत्रा। मुंत्रा भारत डीआरडीओ द्वारा विकसित एक मानव रहित बख्तरबंद टैंक है and family of unmanned armed vehicle by DRDO. तो जो नेत्र है वो एक ड्रोन है दोस्तों, ध्यान देना इस बात पर। नेत्र एक ड्रोन है जो कि डीआरडीओ के इंस्टीट्यूट सीएआईआर द्वारा बनाया गया है। वही जो मुंत्रा है।
ये एक अनमैन्ड आर्म व्हीकल है, एक मानव रहित बख्तरबंद वाहन अर्थात टैंक है। दोनों में अंतर याद रखना, प्रश्न आ सकता है। मुंत्रा और नेत्रा। स्नेक एक रोबोट है जो कि डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए यूज किया जाएगा। रोबोसेन इसका इस्तेमाल पेट्रोलिंग के द्वारा किया जाएगा और ये सभी डीआरडीओ के institute CAIR centre for artificial intelligence and robotics के द्वारा डेवलप किए गए हैं। स्थापना कब हुई? 1986। मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु। किसके तहत काम करता है? डीआरडीओ के तहत काम करता है। आगे बढ़ते हैं, अगला इंस्टीट्यूट है all India council for robotics and automation. इसका फुल फॉर्म याद रखना, प्रश्न पूछा जा सकता है कि आई ए आई सी आर ए क्या है? All India council for robotics and automation. दोस्तों इसकी स्थापना 2014 में हुई थी और यह एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो भारत और दुनिया भर में रोबोटिक्स को प्रमोट करने का काम करती है। जैसे दुनिया के स्तर पर है इंटरनेशनल फेडरेशन फॉर रोबोटिक्स जो 1987 में बनाई गई थी और जिसका मुख्यालय फ्रैंकफर्ट जर्मनी में है। उसी तरह भारत में भी एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन 2014 में बनाई गई जिसका नाम है all India counselling council for robotics and automation और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। दोस्तों ये जो ए आई सी आर ए है इसके द्वारा हर साल एक प्रोग्राम का आयोजन किया जाता है जिसे टेक्नॉक्सियन कहा जाता है। टेक्नॉक्सियन बेसिकली एक एक्सपो होता है जहां पर सारे लोग आते हैं जो मिल करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स के बारे में बात करते हैं। 2019 में भी टेक्नॉक्सियन का आयोजन किया गया था। ठीक है, एक शब्द है आरपीए, अभी इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे, फुल फॉर्म याद रखना, रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन। ठीक है, इसके बाद एक है वैश्विक नवाचार केंद्र ग्लोबल इनोवेशन सेंटर जीआईसी। भारतीय वेंचर डेवलपर एवं एग्रीगेटर कंपनी डीटीएफ वेंचर ने ए आई सी आर ए के साथ मिलकर के जीआईसी अर्थात ग्लोबल इनोवेशन सेंटर बनाया है जो रोबोटिक्स को प्रमोट करेगा। अब देखो इसमें इंपॉर्टेंट क्या-क्या हो गया, वो बात जरा समझने की है दोस्तों कि हमने अभी ए आई सी आर ए के बारे में बात की। इसे कब बनाया गया? 2014 में। मुख्यालय कहां पर है? नई दिल्ली। कैसी ऑर्गेनाइजेशन है? नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। अब इसने दो काम किए। पहला काम, ये हर साल टेक्नॉक्सियन को आयोजित करती है जो कि एक एक्सपो है जहां रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर चर्चा की जाती है। और इसने अर्थात ए आई सी आर ए और साथ ही साथ डीटीएफ ये कंपनी है, इन दोनों ने मिलकर के एक नया संगठन बनाया जिसे जीआईसी ग्लोबल इनोवेशन सेंटर कहा जाता है, और यह भी रोबोटिक्स को प्रमोट करने का काम करता है। यही रीजन है कि ए आई सी आर ए एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। सारी बातें याद रखिएगा इसके बारे में, ठीक है। इसके बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट और आखिरी इंस्टीट्यूट जो रोबोटिक्स के विकास से जुड़ा हुआ है, इसका नाम है डीआरडीओ। डीआरडीओ का फुल फॉर्म हम जानते हैं, defence research and development organisation. इसका ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत काम करता है और इसका ध्येय वाक्य है बलस्य मूलम विज्ञानम, बल का मूल विज्ञान है। और यही तो डीआरडीओ करता है, ऐसे इक्विपमेंट बनाता है जो मदद कर सके आर्मी की, ठीक है। इसके बारे में कुछ बेसिक बातें याद रखें कि डीआरडीओ की स्थापना 1958 में की गई थी। यह रक्षा मंत्रालय के तहत काम करता है और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। डीआरडीओ के द्वारा कुछ रोबोट बनाए गए हैं, जैसे एक रोबोट है दोस्तों दक्ष, दक्ष, ठीक है। इसका फुल देखें, रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल दक्ष, दूर से संचालित वाहन दक्ष, एक्सप्लोसिव डिवाइस आइडेंटिफिकेशन का काम करता है। तो दक्ष एक ऐसा रोबोट है जो ये पता लगाता है कि आसपास कहीं कोई बॉम्ब या एक्सप्लोसिव डिवाइस तो नहीं लगाई गई है। बहुत यूजफुल रोबोट है जो डीआरडीओ ने तैयार किया है। दक्ष के बाद अगला जो रोबोट है दोस्तों वो दक्ष मिनी है। इसी का अगला रूप है confined space remotely operative vehicle. फिर एक है सर्वेलेंस रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल, ठीक है, इसे दक्ष स्काउट कहा जाता है। फिर है अनमैन्ड एरियल व्हीकल नेत्र। तो इसके बारे में हमने अभी चर्चा की थी कि नेत्र डीआरडीओ का एक ड्रोन है दोस्तों। नेत्र क्या है? डीआरडीओ का एक ड्रोन है, याद रखिएगा। फिर इसके बाद अगला है अनएक्सप्लोडेड ऑर्डिनेंस हैंडलिंग रोबोट यूएक्सओआर, तो ये भी पता लगाता है बॉम्ब का। एक है चतुर्बोट, ठीक है, चतुर्बोट, ये डीआरडीओ और बेंगलोर में रोबोट की एक कंपनी ने मिलकर के चतुर्बोट का निर्माण किया है। तो ये डीआरडीओ के द्वारा बनाए गए कुछ प्रमुख रोबोट हैं, ठीक है। इसके अलावा डीआरडीओ एक और प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है, डीआरडीओ ऑरा, ठीक है। यह मानव रहित लड़ाकू विमान है जो भारतीय वायुसेना के लिए बनाए जा रहे हैं। इसकी डिजाइन का काम एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के द्वारा किया गया है।
और ये इसे डीआरडीओ की बेंगलुरु स्थित aeronautical development establishment, gas turbine research establishment तथा देहरादून स्थित डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन लेबोरेटरी के द्वारा बनाया जा रहा है। ये बहुत बड़ी चीज है कि और डीआरडीओ एक ऐसा लड़ाकू विमान बना रहा है जो बिना मानव के संचालित होगा। ये बहुत बड़ा डेवलपमेंट होगा क्योंकि उसका इस्तेमाल हम सिर्फ अटैक करने के लिए नहीं बल्कि सर्वेलेंस करने के लिए भी कर सकते हैं। दोस्तों, डीआरडीओ ने एक नई इंस्ट्रूमेंट साइंटिक साइंटिस्ट लैब बनाई है जो कि इसकी छठवीं इंस्ट्रूमेंट साइंटिस्ट लैब है जो बेंगलुरु में बनाई गई है। इससे पहले ये सारे अलग-अलग लैब हैं, इनके नाम पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट नहीं है। चले, तो अभी हमने क्या डिस्कस किया दोस्तों, अभी तक हमने चार अलग-अलग इंस्टीट्यूटों की बात कर ली, पांच एक्चुअली। सबसे पहले हमने बात की इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ रोबोटिक्स। कब बनाया गया साहब? 1987 में बनाया गया। मुख्यालय कहां पर है? फ्रैंकफर्ट जर्मनी में मुख्यालय है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो दुनिया में रोबोटिक्स को प्रमोट करती है। फिर हमने चर्चा की डीआरडीओ के बारे में। कब बनाया गया? 1958 में बनाया गया। नई दिल्ली में मुख्यालय है और डिफेंस मिनिस्ट्री के तहत काम करता है। इसने कुछ रोबोट बनाए हैं जैसे कि नेत्र, जो कि एक ड्रोन है, ठीक है, एक प्रोजेक्ट पर काम हो रहा है। ऑरा, जो कि एक अनमैन्ड लड़ाकू विमान होगा दोस्तों। इसके अलावा इसने दक्ष का निर्माण किया है जो कि बॉम्ब का पता लगाने के लिए एक रोबोट है। चतुर बोट, ये बेंगलोर की एक कंपनी के द्वारा बनाया गया रोबोट है जो डीआरडीओ ने डेवलप किया है। फिर हमने चर्चा की भारत में रोबोटिक्स की सबसे बड़ी organisation centre for artificial intelligence and robotics. इसकी स्थापना 1986 में की गई। इसका मुख्यालय बेंगलोर में है। ये डीआरडीओ के तहत काम करती है। इसने बहुत सारे रोबोट बनाए हैं जैसे रोबोसैन जो कि पेट्रोलिंग का काम करता है, स्नेक रोबोट जो कि डिजास्टर मैनेजमेंट के समय काम आता है, मुंत्रा जो कि एक अनआर्म्ड अनमैन्ड आर्म्ड व्हीकल है, और नेत्र भी इसने डीआरडीओ के साथ मिलकर के बनाया है। फिर हमने चर्चा की एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की जिसका नाम है AICRA, All India Council for Robotics and robotics and automation, ठीक है। तो ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो 2014 में नई दिल्ली इसका मुख्यालय है। इसके द्वारा दो काम किए जाते हैं, एक तो टेक्नॉक्सियन जो कि एक रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक्सपो है, और दूसरा इसने डीटीएफ के साथ मिलकर के एक संस्था बनाई जिसे ग्लोबल इनोवेशन सेंटर कहा जाता है, जीआईसी, ग्लोबल इनोवेशन सेंटर। तो ये हमारे कुछ प्रमुख संस्थान हैं जो हमें याद रखने हैं, ठीक है। पाँचवें नंबर पर एक संस्थान और है, बस याद रखिएगा, छोटी सी बात है, इसका नाम है भारतीय रोबोटिक्स समुदाय आईआरसी। 10 जुलाई 2011 में इसे बनाया गया था। ये रोबोटिक्स का विकास और शोध के क्षेत्र में काम करती है और इसके द्वारा हर दो साल में एआईआर अर्थात एडवांस इन रोबोटियन का आयोजन किया जाता है। 2021 में कानपुर में इसका आयोजन किया गया, हालाँकि वर्चुअल तरीके से, ऑनलाइन तरीके से। तो ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि एडवांस इन रोबोटियन किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है, तो आंसर होगा इंडियन रोबोटिक्स कम्युनिटी के द्वारा एडवांस इन रोबोटियन का आयोजन किया जाता है और इसकी स्थापना 11 जुलाई 10 जुलाई 2011 को की गई थी। तो ये दोस्तों हमारे मुख्य भारतीय संस्थान थे। तो हमने भारत में रोबोटिक्स के तहत दो बातों का अध्ययन किया। सबसे पहले हमने परिचय को पढ़ा, फिर हमने मुख्य संस्थानों की चर्चा की। अब हमें डिस्कस करना है भारत के कुछ प्रमुख रोबोटों के बारे में, ठीक है। आइए पढ़ते हैं। तो सबसे पहले है दोस्तों मानव। मानव, ठीक है, मानव भारत का पहला ह्यूमेनॉइड रोबोट है दोस्तों। ये भारत का पहला ह्यूमेनॉइड रोबोट है जो कि एक, जो कि आईआईटी, आईआईटी दिल्ली, मैं इसमें भूल गया हूं, ठीक है, मैं आपको बता दूँगा, जो कि दिवाकर वैश्य के द्वारा डेवलप किया गया था दिसंबर 2014 में, ठीक है। दिवाकर वैश्य के द्वारा डेवलप किया गया था। I guess IIT Mumbai है, फिर भी मैं चेक कर लूँगा। मानव, तो ये प्रश्न आ सकता है कि भारत के पहले ह्यूमेनॉइड रोबोट का नाम क्या है, तो उसका नाम है Manav, which was developed by a team of Diwakar Vaish. अगला शब्द है मित्र। मित्र ये भी दोस्तों एक स्वदेशी ह्यूमेनॉइड रोबोट है। देखें, Mitra robot is a humanoid robot designed and developed by Indian startup Invento Robotics, a company founded by Balaji Viswanathan. तो ये दोनों आप देखिए प्राइवेट तरीके से बनाए गए रोबोट हैं। मानव जो भारत का पहला ह्यूमेनॉइड रोबोट है, मित्र जो एक दूसरा ह्यूमेनॉइड रोबोट है जो भारत की एक रोबोटिक स्टार्टअप कंपनी इन्वेंटो ने बनाया है और इन्वेंटो का मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलोर में है और बालाजी विश्वनाथन ने स्थापना की थी। अगला रोबोट है दोस्तों, देखें कि भारत के कोची में स्थित robotic private limited company Shastra, ये कंपनी का नाम है शस्त्र, ने स्कारा नाम का एक रोबोट बनाया जो थ्री पेंटिंग बना सकता है, अनाज पीस सकता है और भी बहुत सारे काम कर सकता है। अब ये तीन रोबोट हमने पढ़े, मानव, मित्र और फिर हमने पढ़ा स्कारा। ये तीनों ही रोबोट प्राइवेट तरीके से बनाए गए हैं। मानव दिवाकर वैश्य, मित्र बालाजी विश्वनाथ की कंपनी, बालाजी विश्वनाथ की कंपनी इन्वेंटो और स्कारा कोची की एक कंपनी शस्त्र, इनने इनको डेवलप किया है। आगे बढ़े दोस्तों तो अहमदाबाद की एक कंपनी ने ग्रिड बोट और रोबोट ग्रेड नाम के दो रोबोट बनाए हैं जो घर का काम कर सकते हैं, ग्रिड बोट और रोबोटो ग्रेड। ठीक है, कुंभकोणम तमिलनाडु के सिटी यूनियन बैंक में भारत का पहला बैंकिंग रोबोट लक्ष्मी लॉन्च किया गया। तो ये हमने पढ़ा था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले टॉपिक में कि तमिलनाडु में एक जगह है जिसका नाम है कुंभकोणम, वहां पर लक्ष्मी नाम के एक रोबोट को लॉन्च किया गया जो भारत का पहला बैंकिंग रोबोट है जो बहुत सारे प्रश्नों का जवाब दे सकता है। आगे बढ़े दोस्तों तो रोबोकॉप, यह हैदराबाद में तैनात किया गया एक पुलिस रोबोट है। तो ये भी याद रखें, रोबोकॉप दुबई में भी रोबोकॉप है, भारत के हैदराबाद में भी रोबोकॉप है। कैंपा, कैंपा यह एक रोबोट है जो कि कैंपेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे पर लगाया गया है और यह कुछ प्रश्नों का जवाब देता है। कैंपा। राडा यह एक एआई आधारित रोबोट है जिसे विस्तारा द्वारा विकसित किया गया है। विस्तारा एक एयरलाइन है जो कि टाटा सन्स और सिंगापुर एयरलाइन के बीच का एक समझौता है। तो राडा जो है वो भी एक ऐसा रोबोट है जो बहुत सारे प्रश्नों के जवाब देता है। ये विस्तारा एयरलाइन के द्वारा बनाया गया है जो कि टाटा और सिंगापुर एयरलाइंस के द्वारा चलाई जाती है और अभी राडा को लगाया गया है सिंगापुर के एयरपोर्ट के टर्मिनल थ्री पर। ठीक है, इसके बाद है दोस्तों इनरो। यह कथित तौर पर भारत में निर्मित सबसे लंबा ह्यूमेनॉइड रोबोट है।
भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने पिक एंड प्लेस प्रकार के एक रोबोट का आविष्कार किया। बेल, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने पिक एंड प्लेस, पिंक नहीं है, पिक एंड प्लेस है। पिक एंड प्लेस रोबोट वो रोबोट होते हैं जिन्हें आसानी से, वैसे रोबोट जो चीजों को एक जगह से दूसरे जगह पर उठाने और रखने का काम करते हैं। फिर ये हम पढ़ चुके हैं चंद्रयान वाला। रश्मि, प्रोफेसर रंजीत श्रीवास्तव द्वारा बनाई गई एक रोबोट है जो दुनिया की पहली हिंदी भाषा और भारत की लिप सिंग ह्यूमनॉइड है। इसे 1 अगस्त 2018 को लॉन्च किया गया था। याद रखिएगा, हिंदी भाषा की पहली रोबोट है जिसे रंजीत श्रीवास्तव ने बनाया है। ब्राबो, इसका फुल फॉर्म है ब्राबो रोबोट। ये भारत में बनाया गया, भारत में बनाया गया पहला इंडस्ट्रियल रोबोट है जिसे टीएएल के द्वारा 2017 में बनाया गया। First made in India industrial robot. इसके बाद आता है दोस्तों प्रोटोटाइम। जबलपुर के युवा इंजीनियर मयंक वर्सयार्ड के द्वारा इसका निर्माण किया गया। यह कोरोना के समय मरीजों को सामान पहुंचा सकता था। रोबोट पृथ्वी, दिल्ली के छात्रों ने इसका निर्माण किया जो डॉक्टर और मरीजों के बीच में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का काम कर सकता था। कोरोना समय में मुंबई के एक व्यक्ति संतोष हुलवले ने तीन रोबोट बनाए जो कोरोना मरीजों के इलाज में मदद कर रहे थे। इनके नाम हैं M S R multiple service robot, S H R service humanoid robot और D M R disaster management robot. Drone Bhim, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी खड़गपुर के छात्रों ने भीम नाम का एक सुपर पावरफुल ड्रोन बनाया। Centre for artificial intelligence and robotics ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो ये दोस्तों भारत के कुछ प्रमुख रोबोट हैं जो आपको याद रखने हैं। अब इसमें देखो पूछा जा सकता है कि भारत का पहला ह्यूमनॉइड रोबोट कौन सा है? मानव। मित्र क्या है? ये भी भारत का एक ह्यूमनॉइड रोबोट है जो बेंगलुरु की एक कंपनी इन्वेंटो के द्वारा बनाया गया है। स्कारा तो भारत की एक रोबोटिक कंपनी शस्त्र के द्वारा बनाया गया है। फिर पूछेगा कि <coughs> भीम ड्रोन किसने बनाया है, तो याद रखिएगा आईआईटी खड़गपुर के छात्रों के द्वारा भीम ड्रोन का इस्तेमाल किया, भीम ड्रोन बनाया गया है। कोरोना के लिए कौन-कौन से रोबोट बनाए गए, तो कोरोना के लिए तीन रोबोट तो प्रवीण संतोष हुलवली ने बनाए थे। एक है M S R multiple service robot, service humanoid robot और डिजास्टर मैनेजमेंट रोबोट। इसके अलावा जबलपुर के इंजीनियर मयंक वर्सेयार्ड के द्वारा एक रोबोट बनाया गया दोस्तों, ठीक है, प्रोटोटाइप। और फिर दिल्ली के छात्रों ने रोबोट पृथ्वी बनाया। ये कोविड के लिए बनाए गए कुछ प्रमुख रोबोट हैं, ठीक है। भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने अपने लिए खुद का एक रोबोट तैयार किया जो पिक एंड प्लेस का काम करता है। तो ये दोस्तों भारत के प्रमुख रोबोट हैं। आखिरी टॉपिक अन्य तथ्य है, इसको पीडीएफ में आप पढ़िएगा। कुछ बेसिक बेसिक फैक्ट है, जैसे कि केरल के हृदय रोग विशेषज्ञों ने पहली बार भारत में थ्री प्रिंटिंग तकनीक के द्वारा सर्जरी की है। मध्य प्रदेश के उज्जैन में देश की पहली रोबोटिक कंट्रोल वेधशाला बनाई जाएगी, ठीक है। भारत की पहली रोबोटिक सर्जरी 2010 और 11 में एम्स नई दिल्ली के द्वारा की गई, ठीक है। ये सब ग्रे ऑरेंज, ये एक रोबोटिक कंपनी है जो कि गुरुग्राम में स्थित है, ठीक है। ये ये चीजें आप पढ़ लीजिएगा, ये उतनी चीजें, ये भी एक कंपनी है जैन रोबोटिक्स, ये भी भारत की एक कंपनी है, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों हमने हमारा एक और टॉपिक, या हम कहें second last topic unit nine का खत्म कर लिया। हमने आपसे कहा था कि 31 तारीख तक हम आपको यूनिट नाइन खत्म करा देंगे, तो ऑलमोस्ट हमने आपको यूनिट नाइन खत्म करा दी। एक टॉपिक बचा है इलेक्ट्रॉनिकी, वो भी हम जल्दी खत्म करेंगे। पर दो तारीख को लगभग हम छह घंटे की क्लास करने वाले हैं, जहां हम मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का अध्ययन करेंगे। मेक श्योर कि उस क्लास में आप लाइव रहें, क्योंकि वो पूरी क्लास में लाइव लूंगा दोस्तों, जहां हम एक ही क्लास में मध्य प्रदेश का पूरा करंट अफेयर्स कवर करेंगे। दो जून को शाम छह बजे से लेकर के बारह बजे तक हमें मध्य प्रदेश का पूरा करंट अफेयर्स पढ़ना है, जनवरी 2021 से लेकर के 15 मई 2021 तक। आपसे मिलेंगे, उम्मीद करते हैं कि आप लोग वहां पर चीज़ों को अटेंड करेंगे और आपको लेक्चर अच्छा लगेगा और ये सीरीज भी आपको अच्छी लगी होगी, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, हमारा एक कोर्स शुरू हो रहा है जहां पर हम इतिहास पढ़ेंगे 19 मई के बाद मुख्य परीक्षा के लिए। तो अनअकैडमी का Subscription लेने के लिए please use my code S G live, जहां आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। आइकॉनिक Subscription लेने के लिए ये आइकॉनिक Subscription के फायदे हैं, लाइव इंटरेक्टिंग क्लासेस और ये उसके प्राइस है, ठीक है, तो आपको मिलेगा। Thank you, thank you so much guys. मिलते हैं आपसे दो तारीख को एक बढ़िया लेक्चर के साथ, और जल्दी ही चार तारीख तक मैं आपका इलेक्ट्रॉनिकी का वीडियो भी बना करके डाल दूंगा। अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होगी। Take care, good bye and let's crack it.